Audio Jungle.
Hello everybody, मैं संजय कुमार हाजिर हूँ आप सबके सामने आपका अपना स्टडी चैनल लेकर के Study888। एक बहुत ही बढ़िया वीडियो लेकर के आए हैं आप लोगों के लिए और टेंथ क्लास की हिस्ट्री से चैप्टर नंबर नाइन लेकर के आए हैं, जिसका नाम है स्वतंत्र भारत के 50 वर्ष। तो स्वतंत्र भारत के 50 वर्ष के विषय में हम जानेंगे, जब भारत आज़ाद होता है तो उसके बाद जो उसके 50 वर्ष बीतते हैं तो उसका किस तरह से प्रभाव रहा है हमारे देश पर, देश के कल्चर पर, लोगों पर, हर तरह से हम इस चैप्टर में जानने वाले हैं। कैसे कैसे भारत ने अपना जो कामयाबी के पग थे उनको आगे बढ़ाया और किस तरह से सिर उठाकर जीने के लिए अपने आप को स्वावलंबी बनाने का प्रयास किया। एक के बाद एक बहुत से परिवर्तन हुए हैं इन 50 वर्षों के दौरान। बहुत से जो राजनीतिक पार्टियाँ हैं उन्होंने भी बढ़ चढ़ करके अपने कार्य किए हैं। कुछ सकारात्मक कार्य हुए हैं तो कुछ नकारात्मक कार्य हुए हैं। सभी का ही अपना प्रभाव इस देश के इन 50 वर्षों में देखने को मिलता है। अलग-अलग क्षेत्रों में क्या विशेष मुद्दे रहे हैं, हमारी आर्थिक नीतियां क्या रही हैं तथा किस तरह से भारत का गठन होता है और इसमें जो फसलों का रखरखाव है, फसलों के विषय में जो पूरी जानकारी है वो जानेंगे। फिर हम आपातकाल के विषय में भी जानेंगे और देश की जो विभिन्न न्यायिक व्यवस्थाएँ हैं उनके विषय में हम जानेंगे। बहुत ही दिलचस्प ये चैप्टर है, इसको विशेष रूप से ध्यान से आप लोग देखें। तो आइए शुरू करते हैं हम अपना ये चैप्टर नंबर नाइन टेंथ क्लास की हिस्ट्री से, जिसका नाम है स्वतंत्र भारत के 50 वर्ष। आओ जाने में हम सबसे पहले देखेंगे भारत कब और कैसे स्वतंत्र हुआ। तो ये हम जानेंगे भारत कब स्वतंत्र होता है और कैसे होता है। फिर इसके बाद है भारत का विभाजन कैसे हुआ, ये भी जानेंगे कि जब भारत ने आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी तब तो ये एकजुट था, इसमें आसपास न तो कोई पाकिस्तान नाम का दूसरा देश था, न ही कोई बांग्लादेश था। तो ये किस तरह से विभाजित होता है ये भी हम जानेंगे। फिर राज्यों का पुनर्गठन कैसे हुआ, इस बात पर भी हम विशेष रूप से ध्यान देंगे कि कैसे नए राज्यों का गठन होता है हमारे देश में। फिर हरित क्रांति के विषय में एक विस्तृत रूप से हम जानेंगे भी कैसे हरित क्रांति आई और इसने किस तरह से भारतीय खाद्यान्न उत्पादन को प्रभावित किया।
फिर आगे चलकर हम जानने वाले हैं आपातकाल के विषय में, जो कि 1975 ईस्वी से 77 ईस्वी के मध्य में रही, इसके क्या प्रभाव रहे। तो इस समय इंदिरा गांधी भारत की प्रधानमंत्री थी, तो इसके विषय में भी जानेंगे। अगला पॉइंट जो होगा वो होगा शाहबानो मामला क्या था। तो शाहबानो के मामले के विषय में हम पूरी डिटेल से जानेंगे। शाहबानो के बाद हम भारत में उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी की उदारीकरण की प्रक्रिया कैसे प्रारंभ हुई, इसके विषय में भी हम डिटेल से पढ़ेंगे कि उदारीकरण किसे कहते हैं और उन्नीस सौ इक्यानवे में ऐसा क्या हुआ था कि इस नीति के तहत भारत ने एक नई शुरुआत की थी। फिर आगे देखेंगे भारत के पड़ोसी देशों के साथ किस प्रकार के संबंध रहे हैं, व्यापारिक संबंध रहे हों या राजनीतिक संबंध रहे हों, उनके विषय में भी हम चर्चा करेंगे। फिर इसके बाद हम भारत की महाशक्तियों से किस प्रकार के संबंध रहे हैं इनके विषय में जानेंगे, जैसे कि यूएनओ है और जो भारत का सार्क जो खुद के महाद्वीप में बनाया हुआ एक संगठन है, इसके विषय में बात करेंगे। बहुत ही दिलचस्प ये चैप्टर रहने वाला है। और अंत में हम चर्चा करेंगे भारत का संयुक्त राष्ट्र में क्या योगदान रहा है। तो यूनाइटेड नेशंस जो थे उसमें भारत शुरू से ही इसका एक सदस्य रहा है, आरंभिक सदस्यों में से एक रहा है। तो पूरी डिटेल के साथ इन सभी पहलुओं पर हम चर्चा करेंगे वन बाय वन। बहुत ही महत्वपूर्ण ये चैप्टर रहने वाला है। ढेर सारी जर्नल बातें और नॉलेज लेकर के ये चैप्टर आ रहा है। तो डियर स्टूडेंट, बिल्कुल एकाग्रचित्त होकर के आप इस चैप्टर को ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे और तथा इस वीडियो को दो से तीन बार जरूर देखें। टेंथ क्लास की परीक्षाएँ बिल्कुल नजदीक आ चुकी हैं, अतः आप लोगों के लिए तो ये वीडियो अमृत समान है। तो आइए देखते हैं, भारत को 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को अंग्रेजों से स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी। तो भारत को स्वतंत्रता कब प्राप्त हुई थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, यानी कि 15 अगस्त 1947 को। और अंग्रेजों से ये स्वतंत्रता हमें प्राप्त हुई थी। अंग्रेजों ने 1600 के बाद से लेकर के लगभग 1950 तक, यानी कि यहाँ पर उसके बाद भी, आज़ादी देने के बाद भी उनका प्रभाव रहा है। जब तक हमारे देश का संविधान लागू नहीं हो गया तब तक तो उनका प्रभाव रहा है। तो यहाँ पर लगभग साढ़े तीन सौ साल तक अंग्रेजों की गुलामी करने के बाद हमारा देश आज़ाद होता है। इस दिन के लिए भारतीयों को सैकड़ों साल तक संघर्ष करना पड़ा था। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, जो भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम था, इसको लेकर के भी बहुत सी बातें प्रचलित थी।
तो यहाँ पर इतना लंबा इंतजार करने के बाद अपने देश को आज़ादी मिलती है। भारत पर अंग्रेजों ने 190 वर्षों तक शासन किया। तो 190 वर्षों तक शासन किया, इसका कारण मतलब जो है हमने साढ़े तीन सौ कहा है, उनके आने के बाद से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक के समय को साढ़े तीन सौ वर्ष कहा है और उन्होंने 190 तक शासन किया, यानी कि इससे पहले जो वर्ष बच गए उसमें उन्होंने व्यापारिक इकाई के रूप में कार्य किया था और बड़े स्तर पर वो कार्य करते हैं। और इसके बाद सत्रह सौ सत्तावन से वो राजनीतिक रूप से अपना सिक्का जमाना शुरू करते हैं। तो सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक ये 190 वर्ष बनते हैं, जब वो धीरे-धीरे भारत की राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक तथा सामाजिक गतिविधियों में इंटरफेयर करना शुरू कर देते हैं। स्वतंत्रता की प्राप्ति के लिए अनेक देशभक्तों को अपने प्राणों की आहुति देनी पड़ी थी। भारत के स्वतंत्रता के साथ ही देश का सांप्रदायिक विभाजन भी हुआ। तो जैसे ही भारत को अंग्रेजों से आज़ादी मिली तो उसी के आधार पर ही जो भारत का सांप्रदायिक विभाजन है वो भी हो जाता है। इसमें हिंदू मुस्लिम नाम से दो बड़े संप्रदाय आमने सामने हो गए थे, जिसकी विवाद को सुलझाने के लिए देश का विभाजन करना पड़ा था। यह अंग्रेजों की फूट डालो राज करो की नीति का परिणाम था। तो अंग्रेज इस बनी हुई एक एकता को तोड़ना चाहते थे, क्योंकि वो खतरा समझते थे अगर ये एकता इसी तरह से बनी रही तो न जाने कितना आगे बढ़ेगी और बढ़ते बढ़ते हो सकता है कि वो अंग्रेजों तक भी आ जाए। तो यहाँ पर उन्होंने इसको छिन्न भिन्न करने के लिए फूट डालो राज करो की नीति को अपनाया था। जिन्ना के द्विराष्ट्र सिद्धांत के कारण देश के बंटवारे की मांग जोर पकड़ती जा रही थी। तो द्विराष्ट्र जो निर्माण का सिद्धांत था वो किसने दिया था? वो जिन्ना ने दिया था। और उसके जो पथ प्रदर्शक थे, जो अनुयायी थे, वो इसमें बढ़ चढ़ कर के भाग ले रहे थे। लेकिन स्वतंत्रता के प्रयास में लगे बड़े-बड़े नेताओं द्वारा सांप्रदायिकता को कम करके आंका गया। तो यहाँ पर जो बड़े-बड़े नेता आज़ादी के लिए लड़ रहे थे वो सांप्रदायिकता से आगे उठ करके अपनी लड़ाई लड़ रहे थे। इसी कारण वे देश के विभाजन का अंदाजा नहीं लगा सके। तो उन्होंने ध्यान ही नहीं दिया था इस ओर कि ये जो सांप्रदायिकता का जहर था जो अंग्रेज घोल चुके थे, ये आगे चलकर इस देश को डसने वाला है, वो इस बात का अंदाजा नहीं लगा पाए थे। अंत में यही सांप्रदायिकता भारत के विभाजन का कारण बनी।
विभाजन के कारण उपजी परिस्थितियों के कारण देश को अनेक चुनौतियों का सामना करना पड़ा। जब ये विभाजन हुआ तो इससे बहुत चुनौतियाँ उत्पन्न हुई जिसका सामना भारत को काफ़ी वर्षों तक करना पड़ा। लेकिन इन चुनौतियों और अन्य समस्याओं के बाद भी भारत ने बहुत सी उपलब्धियाँ प्राप्त की। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद के पाँच दशक के इतिहास का वर्णन निम्न प्रकार से किया जा सकता है। तो अब हम वन बाय वन जो है इन सभी प्रकार की ऐतिहासिक जो घटनाएँ घटी हैं इन पचास वर्षों में तो उनके विषय में हम जानेंगे, चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं देश का विभाजन, किन परिस्थितियों में ये विभाजन होता है। तो देखिए, भारत की स्वतंत्रता के साथ ही देश का दुखद विभाजन भी हुआ और देश का विभाजन होने के कारण उत्तर पश्चिमी सीमांत क्षेत्र, पश्चिमी पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और पूर्वी बंगाल को मिलाकर पाकिस्तान का निर्माण किया गया। तो यहाँ पर देखिए, पाकिस्तान का निर्माण किन किन क्षेत्रों को मिलाया गया ताकि एक नए राष्ट्र का निर्माण हो और ये सब उस समय भारत में थे। तो देखिए यहाँ पर जो उत्तर पश्चिमी सीमांत क्षेत्र था, पश्चिमी पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और पूर्वी बंगाल को मिलाकर के पाकिस्तान का निर्माण किया जाता है। भारत की तरफ से मुस्लिम आबादी का एक बड़ा हिस्सा नए बने पाकिस्तान में जाना था। तो जो मुस्लिम संप्रदाय था उनको उस नए बने पाकिस्तान में जाना था। तो यहाँ पर आप चित्र भी देख सकते हैं। इस समय लॉर्ड माउंटबेटन नेहरू जिन्ना के बीच में विभाजन की चर्चाएँ होती हैं। तो यहाँ पर लॉर्ड माउंटबेटन बैठे हैं, यहाँ पर नेहरू बैठे हैं और इधर आप देख सकते हैं तो जिन्ना बैठे हैं। तो इनके बीच में बंटवारे को लेकर के, विभाजन को लेकर के चर्चाएँ होती हैं। जैसे ही इस विभाजन पर मोहर लगती है तो उसके बाद फिर ये स्थिति निकल करके सामने आती है कि ट्रेनें लदी हुई थी लोगों से और इसी बीच देखिए विस्थापियों से भरी जो रेलगाड़ियाँ थी वो एक दूसरे स्थान से आ जा रही थी और इसी बीच दंगाइयों ने दंगे शुरू कर दिए और कत्ले आम हो गया। लाशें भर करके ट्रेनों से इधर आई और लाशें भर करके ट्रेनों से उधर गई। तो वही पाकिस्तान के हिस्से में गए क्षेत्र से अधिकतर हिंदुओं, सिखों और अन्य को भारत में आना था। तो इस तरह से आदान प्रदान होना था, लोगों का अपनी वहाँ की जगह छोड़कर इधर आना था, यहाँ के लोगों को इधर की जगह छोड़ करके उधर जाना था। फिर दुनिया के इतिहास में इतने कम समय में सबसे बड़ा विस्थापन था। ये जो विस्थापन था ये दुनिया के इतिहास में सबसे कम समय में बहुत बड़ा विस्थापन था। यह विस्थापन मुख्यतः रेलगाड़ियों, सैनिक गाड़ियों तथा पैदल जत्थों द्वारा हुआ।
और जिसको जैसा भी साधन मिला वैसे ही वो रवाना हो जाता है। हमारा वर्षों का शांतिपूर्ण साथ अब सांप्रदायिक घृणा में बदल चुका था। जो काफी वर्षों से साथ रह रहे थे दोनों संप्रदाय के लोग, ये अब घृणा में बदल चुका था। इसलिए चारों तरफ हिंसा, आगजनी और बलात्कार की घटनाएं हो रही थी। तो दोनों देशों से लाखों की संख्या में शरणार्थी आ रहे थे, जबकि उनके आंसू पोंछना और उन्हें बसाया जाना जरूरी था। तो देखिए, बहुत ही सटीक शब्दों में कहा है कि दोनों तरफ से जो ये बेघर हुए शरणार्थी पहुंच रहे थे तो उनके आंसू पोंछना, उनके खान पान का प्रबंध करना, उनके रहने का प्रबंध करना, उनके रोजगार का प्रबंध करना, उनके स्वास्थ्य की फिक्र करना, ये सभी क्रियाएं करनी बहुत जरूरी थी। अतः भारत में आने वाले लोगों को पहले अस्थायी शिविरों में ठहराया गया और फिर धीरे धीरे उनके स्थायी पुनर्वास की स्थापना की गई। तो यहाँ पर अस्थायी शिविरों का जिक्र आया है तो ये दिल्ली दिल्ली के आसपास का क्षेत्र और हरियाणा के बहुत से उत्तरी मैदान के क्षेत्रों में जो है ये शिविर बनाए गए थे। फिर उसके बाद इनको देश के अलग अलग हिस्सों में स्थायी रूप से बसाने का कार्य किया गया। अब यहाँ गतिविधि में देखते हैं, शिक्षक छात्रों को पाकिस्तान में शामिल क्षेत्र को कमरों और विद्यालय को भारत मानकर समझाए। तो देखिए जो विद्यालय है उसको तो भारत समझा जाए और उसके कुछ कमरे हैं उनको पाकिस्तान मान करके बच्चों को समझाया जाए। ऐसी रियासतों का एकीकरण। अब जब भारत आज़ाद होता है तो उस समय आज़ादी से पहले तक भारत में जो थे वो लगभग पाँच सौ बासठ के लगभग जो है छोटी बड़ी रियासतें रही हैं। उनके स्वायत्त अपने अपने छोटे बड़े राजा रहे हैं, तो उनको मिलाकर के एकीकृत करके एक राष्ट्र का रूप देना था। तो देखिए, भारतीय रियासतों पर ब्रिटिश सरकार का अधिकार 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को समाप्त हो गया था। तो यहाँ पर रियासतों का बताया है कि रियासत जो थी उन पर ब्रिटिश सरकार का अधिकार इस समय समाप्त हो गया था। लगभग पाँच सौ पैंसठ यहाँ पर बताई गई हैं रियासतें, और देसी रियासतें अब भारत या पाकिस्तान में सम्मिलित हो सकती थी या स्वतंत्र रह सकती थी। तो ये आज़ाद तो किया था, लेकिन यहाँ पर एक विचार दिया गया था कि भाई जिसको भारत में शामिल होना है वह रियासत भारत में शामिल हो सकती है, जिसको पाकिस्तान में शामिल होना है वो रियासत पाकिस्तान में शामिल हो सकती है। और इसके बाद भी अगर कोई रियासत स्वतंत्र रहना चाहती है तो वो स्वतंत्र रह सकती है।
इस दौरान भारत सरकार के प्रथम गृह मंत्री तो भारत सरकार के प्रथम गृह मंत्री की बात कही जाए तो लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। उन्होंने ऐसी परिस्थितियों में बड़ी सूझबूझ से काम लिया। पटेल ने अधिकतर रियासतों को भारतीय संघ में शामिल होने के लिए सहमत कर लिया था। तो उन्होंने एक एक कर सभी रियासती जो सरदार या राजा होते थे, उनसे उन्होंने वार्तालाप की और उनको सहमत किया एक संघीय भारतीय संघ को बनाने के लिए। पटेल ने अधिकतर रियासतों को भारतीय संघ में शामिल होने के लिए राजी कर लिया था। केवल हैदराबाद, जूनागढ़ व कश्मीर की रियासतें ही भारत में शामिल होनी बाकी थी। सरदार पटेल ने हैदराबाद और जूनागढ़ को वहां की जनता की राय के आधार पर भारतीय संघ में शामिल करने का फैसला किया, क्योंकि वहां के जो राजा रजवाड़े थे वो भारतीय संघ में मिलना नहीं चाहते थे, वो स्वतंत्र रहना चाहते थे। लेकिन सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कहा कि इसका फैसला आप नहीं करेंगे, आपकी रियासत में रहने वाले जो आम जन हैं उनकी राय के आधार पर होगा और जनता ने जो अपना फैसला सुनाया वो भारत के हक में सुनाया, इसलिए उनको एकीकृत किया गया भारतीय संघ में। देखिए यहाँ पर क्या आप जानते हैं, कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के साथ ये कॉलम आया है। तो भारतीय संसद द्वारा जम्मू कश्मीर को धारा 370 के तहत मिला विशेष राज्य का दर्जा 31 अक्टूबर 2019 ईस्वी को समाप्त कर दिया गया है। तो ये जो विशेष राज्य का दर्जा जम्मू कश्मीर को आज़ादी के समय ही मिल गया था, 370 धारा लगाई गई थी, इसमें क्या था कि कोई भी भारतीय जम्मू कश्मीर में जाकर के नहीं बस सकता, वहां पर जमीन नहीं ले सकता और वहां घूमने जा सकता है, लेकिन वहां पर स्थायी रूप से नहीं रुक सकता। और जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं वो भारत के अन्य क्षेत्रों में प्रत्येक गतिविधियों में हिस्सा ले सकते हैं। तो ये जो रोक थी वो 31 अक्टूबर 2019 को समाप्त कर दी गई। बहुत ही बेहतरीन कार्य हमारी सरकार के द्वारा यहाँ पर किया गया। एक तो आज़ादी के तुरंत बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा जो कार्य किया गया था वो सराहनीय है, और एक इस धारा को हटा करके जम्मू कश्मीर को सामान्य दर्जा दिया गया भारत के अन्य क्षेत्रों के बराबर ही, तो ये भी एक सम्मानीय कार्य हुआ है। तो यहाँ पर जम्मू कश्मीर के शासक महाराजा हरि सिंह अपनी रियासत को स्वतंत्र रखना चाहते थे। जब आज़ादी के समय जम्मू कश्मीर के राजा हरि सिंह से पूछा गया तो राजा हरि सिंह ने सहमति दी कि वह स्वतंत्र रहना चाहते हैं, न तो वो पाकिस्तान में मिलना चाहते हैं और न ही भारत में। परंतु 22 अक्टूबर 1947 को पाकिस्तानी सेना और कबीलियाई जो थे मिलकर जम्मू कश्मीर पर आक्रमण कर दिया था। तो यहाँ पर कबायलियों कौन होते हैं, वहाँ पर छोटे छोटे समूह में रहने वाले जो कबीले थे उन्होंने जो है पाकिस्तानी सेना इन दोनों ने मिलकर के जम्मू कश्मीर पर आक्रमण कर दिया था। तो पाकिस्तान के आक्रमण से त्रस्त यानी कि दुखी होकर के महाराजा हरि सिंह ने भारतीय संघ में विलय के पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए। तब उन्होंने अपनी रजामंदी दी कि हाँ, हम भारत के साथ मिलना चाहते हैं। अब भारतीय सेना ने मोर्चा संभालते हुए कश्मीर घाटी से आक्रांताओं को पीछे हटने पर विवश कर दिया। जैसे ही हरि सिंह ने इस सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए तो तुरंत भारतीय सेना ने अपना मोर्चा संभाला और एक एक करके चुन चुन करके जो आक्रमणकारी थे पाकिस्तानी और कबालियाई जो हुए हैं, कबीलियाई जो आक्रमणकारी हुए हैं, उनको चुन चुन करके मारना शुरू किया और उनको पीछे धकेलते हुए बाहर कर दिया जम्मू कश्मीर से। भारत द्वारा संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद के समक्ष मामला ले जाने के बाद दोनों ओर से युद्ध विराम की घोषणा हुई। तो भारत जो है सबसे पहले संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में इस मामले को लेकर के गया कि और उसके बाद फिर दोनों के बीच युद्ध विराम की घोषणा होती है। युद्ध विराम के कारण कश्मीर का लगभग एक तिहाई भाग पाकिस्तान के पास रह गया। तो एक तिहाई भाग कहा है कश्मीर का, ये पाकिस्तान के पास रह जाता है और बाकी भारत के पास होता है। तत्कालीन परिस्थितियों में कश्मीर के लिए भारतीय संविधान में अस्थायी तौर पर धारा 370 जोड़ दी गई। तो यहाँ पर बताया कि उसके तुरंत बाद कश्मीर में धारा 170 जोड़ करके उसको एक विशेष राज्य का दर्जा दिया गया और इसके अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा मिलता है। तो यहाँ पर विशेष का मतलब तो विशेष ही है। अगर बजट पास किया जाता है तो उसके लिए अलग से बजट निकाला जाता है। तो सारी सुविधाएँ जो हैं, जो अन्य देश के हिस्सों में दी जाती हैं, उससे अलग विशेष रूप से उसके लिए बनाई जाती हैं। तो आगे देखते हैं किस तरह से भारत की आज़ादी के बाद इसके लिए जो कानून बनाने का कार्य होता है, संविधान लिखने का जो कार्य होता है, ये कैसे होता है, कब संविधान बनता है, कौन बनाता है और किस दिन इसे लागू किया जाता है, तो देखते हैं। तो संविधान का निर्माण के विषय में हम जानते हैं, भारत का संविधान बनाने के लिए एक संविधान सभा का गठन किया गया। तो एक संविधान सभा का गठन किया गया। सर्वप्रथम इसका गठन अस्थायी रूप से किया जाता है। संविधान सभा में कुल तीन नवासी यानी कि 389 सदस्य थे। इसकी पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। 1946 के 9 दिसंबर को जो ये पहली बैठक हुई थी, ये अस्थायी सभा हुई थी और इसके अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। फिर इसके ठीक दो दिन के बाद इसकी स्थायी सभा गठित की जाती है 11 दिसंबर 1946 को, जिसके स्थायी अध्यक्ष बनाए गए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो देखिए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने बाद में इस संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष का कार्यभार संभाला। संविधान सभा द्वारा संविधान के निर्माण के लिए कुल 22 समितियों का गठन किया गया। तो 22 समितियाँ बनाई थी संविधान को बनाने के लिए। किसने बनाया था? संविधान सभा ने बनाया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में एक सात सदस्यीय प्रारूप समिति बनाई गई थी। प्रारूप समिति का मतलब है कि संविधान का जो स्ट्रक्चर था वो तैयार करना था, मेन मेन बातें थी उन पर कानून बनाने का कार्य करना था। इस समिति को संविधान के प्रारूप को तैयार करने का कार्य दिया गया। तो ये जो समिति थी, प्रारूप समिति जिसे कहते हैं, इसको संविधान को तैयार करने का कार्य सौंपा गया। फिर देखिए यहाँ पर संविधान के निर्माण के लिए बहुत से देशों के संविधान पर विविध जो विशेषज्ञ और बुद्धिजीवियों थे, उन्होंने विचार विमर्श किया और आखिरकार 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ। तो इतने लंबे समय अंतराल के बाद कितना समय लगता है हमारे देश के संविधान को बनने में? तो हमारे देश के संविधान को बनने में दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन लगते हैं और इतना समय लगने के बाद उसको विशेष रूप से तैयार किया गया और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान बनकर तैयार हो जाता है। इस संविधान को बनने में दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन लगने के बाद इसे 26 जनवरी 1950 ईस्वी को लागू किया गया। तो 26 जनवरी 1950 ईस्वी को इसे क्या कर दिया गया? कानूनन दर्जा दे दिया गया और ये लागू कर दिया गया। प्रत्येक वर्ष यह दिन भारत में गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। हमारे संविधान को बनाने का मूल आधार जनता की भावना थी। तो जनता की भावनाओं को देखते हुए, समझते हुए ही इस संविधान को तैयार किया गया था। इस कारण संविधान की प्रस्तावना भारत को एक सार्वभौम और समाजवादी पंथ निरपेक्ष तथा जनतांत्रिक गणराज्य घोषित करती है। तो ये हमारे प्रस्तावना में संविधान में कहा गया है कि हमारा देश जो है वो सार्वभौम है और समाजवादी है तथा पंथ निरपेक्ष है, किसी भी धर्म को नहीं अपनाएगा और वो सभी धर्मों का सम्मान करेगा तथा जनतांत्रिक गणराज्य है जो जनता के द्वारा तंत्र को चुनने का जो कार्य किया जाएगा। तो संविधान किसी भी देश का शासन चलाने के लिए नियम और कानूनों का दस्तावेज ही संविधान कहलाता है। तो यहाँ पर भीमराव अंबेडकर जी का चित्र दिया हुआ है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इन्होंने बहुत ही बेहतरीन कार्य किया संविधान निर्माण के मामले में। कुछ ऐसे ऐसे प्रावधान हमारे संविधान में डाले गए हैं जिससे कि कोई किसी दूसरे का शोषण न करे, लेकिन फिर भी हमारे जो संविधान की जो परिणति है वो 26 जनवरी 1950 से शुरू होती है और आज तक यह भिन्न भिन्न रूपों में हमारे बीच लोगों के द्वारा यूज की जाने वाली सबसे बड़ी कानून की किताब है। अब हम देखेंगे देश के प्रथम चुनाव। तो देश में प्रथम चुनाव कब हुए, किन के बीच में हुए और कौन इसमें जीतता है, कितनी सीटें थी और ये सारी बातें हम इसमें जानेंगे। तो भारत के पहले आम चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन से बावन ईस्वी के दौरान हुए थे। उन्नीस सौ इक्यावन बावन में पहले आम चुनाव होते हैं। इस चुनाव में लगभग 17 करोड़ 30 लाख मतदाताओं ने, तो 17 करोड़ 30 लाख मतदाताओं ने भाग लिया। इस चुनाव में लोकसभा की कुल चार सौ नवासी यानी कि 489 सीटें थी तथा 14 राष्ट्रीय और तिरसठ क्षेत्रीय तथा स्थानीय दलों ने चुनाव में भाग लिया था। तो उस समय उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हमारे देश में 14 राष्ट्रीय दल थे, तो तिरसठ क्षेत्रीय और स्थानीय दल थे जिन्होंने इस चुनाव में सक्रिय हिस्सा लिया था। संभवतः यह विश्व में पहला चुनाव था जिसमें इतनी बड़ी संख्या में जनता ने सहभागिता की। तो इतनी बड़ी संख्या में जनता की सहभागिता यानी कि योगदान, ये है विश्व का सबसे अधिक, सबसे बड़ा पहला आम चुनाव था। जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस ने इस चुनाव में भारी विजय प्राप्त की। तो जैसे ही कांग्रेस इसमें जीतती है तो इस जो दल के अध्यक्षता कर रहे थे वो जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे और पहले प्रधानमंत्री भी सर्वसम्मति से जवाहरलाल नेहरू को चुना गया था। यहाँ पर पहले आम चुनाव में भाग लेते मतदाता यहाँ दिखाया गया है। तो ये चुनाव प्रक्रिया हमारी आज भी इसी तरह से चलती है, बस फर्क इतना है कि आज ईवीएम का प्रयोग किया जाता है। अब देखेंगे राज्यों का पुनर्गठन के विषय में कि किस तरह से हमारे देश में राज्य का जो पुनर्गठन होता है आज़ादी के बाद वो किया जाता है।
तो देखिए, अंग्रेज़ों द्वारा भारत के शासन को अपनी सुविधा के अनुसार विभिन्न रियासतों में बांटा गया था। तो अंग्रेज़ों ने भारत को अलग अलग हिस्सों में बांट दिया था अपने शासन को अच्छे से चलाने के लिए। जो बड़े बड़े राजे रजवाड़े जो रियासतें थी, उनके टुकड़े किए और उनकी सीमाएँ निर्धारित की और अपने जो शासन को चलाने के लिए एक सुगम रास्ता ढूंढ लिया था। तो यहाँ पर स्वतंत्रता के बाद इन रियासतों को भारतीय संघ में शामिल कर लिया गया था। अतः देश में भाषा और भौगोलिकता के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की आवश्यकता थी। तो यहाँ पर कुछ ऐसे राज्य थे जो आपस में मिक्स थे, कोई भाषा कोई बोल रहा था तो वहाँ का कल्चर कैसा था, वहाँ की संस्कृति अलग प्रकार की थी, तो ये बहुत से बेमेल थे। तो इनको ठीक से मेल करने के लिए जो है राज्यों का पुनर्गठन करना एक अति आवश्यक था। तो भारत सरकार द्वारा इसके लिए उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में राज्य पुनर्गठन आयोग नियुक्त किया गया था। तो राज्य पुनर्गठन का मतलब है राज्यों को फिर से गठित करना। इस आयोग का कार्य भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की सिफारिश करना था। तो आयोग की रिपोर्ट के आधार पर नवंबर 1956 ईस्वी में राज्य पुनर्गठन आयोग जो है वो अधिनियम पास हो जाता है। तो 1956 में पहले सिफारिश तो होती है उन्नीस सौ तिरपन में, और 1956 में जो है राज्य पुनर्गठन अधिनियम ये पास हो जाता है। और इसके द्वारा देश में भाषा के आधार पर 14 राज्यों और 6 केंद्र शासित प्रदेशों की स्थापना होती है। तो आजादी के बाद जब राज्य पुनर्गठन आयोग बनता है तो उसके अनुसार भारत में पहले 14 राज्य थे और उनमें भी सबसे पहले जो राज्य गठित हुआ था उसका नाम था आंध्र प्रदेश, जो भाषा के आधार पर गठित किया गया था और 6 केंद्र शासित प्रदेश उसमें शामिल थे। हिंदी को भारत की कार्यालयों में प्रयोग की जाने वाली भाषा के रूप में मान्यता दी गई। इसके साथ ही अंग्रेजी को बड़े स्तर पर सरकारी कार्यालयों में प्रयोग किया जाता रहा, क्योंकि लंबे समय तक अंग्रेजों ने अपना अधिकार कर रखा था इंडिया पर, तो उनके सारे प्रशासनिक कार्य अंग्रेजी भाषा में होते थे, तो वो भी लगातार चलती रही। लेकिन भारतीयों की ज़्यादा निरक्षर होने की वजह से एक और जो हमारी हिंदी भाषा है उसको सर्वोपरि दर्जा दिया गया इन राजकीय कार्यों में। तो इसके बाद हम हम देखेंगे फ्रांसीसी और पुर्तगाली क्षेत्रों की स्वतंत्रता। तो यहाँ ब्रिटेन से जो आए हुए कंपनी के अधिकारी थे, जो अंग्रेज़ थे, उनको तो हमने 15 अगस्त 1947 को भारत से जाने के लिए मजबूर कर दिया था, लेकिन फिर भी कुछ अंग्रेज़ अब भी टिके हुए थे हमारे देश में आज़ादी के बाद भी, और वो थे फ्रांसीसी और पुर्तगाली, जो बाद में वो हमारे देश से जाते हैं। तो भारत की स्वतंत्रता के बाद भी कुछ क्षेत्रों पर फ्रांस और पुर्तगाल का अधिकार बना हुआ था। पंडिचेरी, माही, कालीकट, यानम, चंद्रनगर जैसे स्थान फ्रांसीसियों के कब्जे में थे। तो ये स्थान जो है, ये उड़ीसा और उड़ीसा से नीचे की तरफ़ के क्षेत्र है, तमिलनाडु की तरफ़ के क्षेत्र हैं। ये फ्रांसीसियों के जो है हिस्से में रहे हैं, जिन्हें हम पूर्वी क्षेत्र कहते हैं भारत का। और यहाँ पर फ्रांसीसी सरकार ने ये सभी क्षेत्र उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में भारत को वापस लौटा दिए थे। जैसे ही भारत का एक स्ट्रक्चर तैयार हुआ, भारत संगठित हुआ, एक माला के रूप में पिरो दिया गया, तो जब उसको एक ताकत के रूप में देखा गया, जिसकी वजह से फ्रांसीसी शायद ये सोच करके घबरा गए होंगे कि अब बारी उनकी है, तो इसलिए उन्होंने बगैर कहे ही अपने आप ही इन कब्जाए गए क्षेत्रों को भारत सरकार को सौंप दिया था। जबकि गोवा, दमन और दीव, दादर और नगर हवेली जैसे नगरों पर पुर्तगालियों का कब्जा था और पुर्तगाली इन क्षेत्रों को वापस नहीं लौटाना चाहते थे। जैसा कि फ्रांसीसियों ने अपने आप ही एक कब्जाए क्षेत्रों को छोड़ दिया था उन्नीस सौ चौवन में, लेकिन जो गोवा, दमन और दीव, दादरा नगर हवेली जो क्षेत्र पुर्तगालियों के कब्जे में था और पुर्तगाली इन क्षेत्रों को छोड़ने के लिए रजामंद नहीं थे, लेकिन अंततः भारतीय सेना ने 1961 ईस्वी में पुर्तगालियों को भारत से खदेड़ दिया। ऐसा ही होना था क्योंकि फ्रांस ने समझदारी से काम लिया, लेकिन पुर्तगालियों ने ऐसा नहीं किया और भारत की जो सेना थी उसने पुर्तगालियों को 1961 में भारत से बाहर का रास्ता दिखा दिया। अब हम देखते हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन। तो डियर स्टूडेंट, ये गुट निरपेक्ष आंदोलन क्या था, इस गुट निरपेक्ष का क्या मतलब है? गुट निरपेक्ष का मतलब है कि किसी भी क्षेत्र का या किसी भी समूह का कोई हिस्सा न होना, या तो सभी के फेवर में बोले या किसी एक के फेवर में भी न बोले। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विश्व के बहुत से देश विचारधारा के आधार पर दो विरोधी गुटों में बट गए थे। तो विश्व युद्ध चल रहा था, पहला विश्व युद्ध, और ये गुट के आधार पर युद्ध चल रहा था। एक तरफ ध्रुवीय शक्तियां थी तो दूसरी तरफ कौन सी शक्तियां थी? तो दूसरी तरफ मित्र राष्ट्र इस युद्ध में लड़ रहे थे। एक एक करके एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए, कमजोर दिखाने के लिए आपस में युद्ध छिड़ जाता है। इन गुटों में से एक अमेरिका और दूसरा सोवियत संघ का गुट था। अमेरिका के नेतृत्व में बने गुट को पश्चिमी ब्लॉक कहा जाता था। तो देखिए, अमेरिका और रूस के बीच में भी काफी जो सोवियत संघ के नाम से रहा है, जो यूरोपीय कंट्रीज से मिलकर के बना था, उन्होंने अमेरिका के साथ काफी लंबे समय तक संघर्ष किया। और सोवियत संघ के नेतृत्व में बने गुट को पूर्वी ब्लॉक कहा गया था। तो अमेरिका के नेतृत्व में बने हुए गुट को पश्चिमी ब्लॉक कहते थे और सोवियत संघ के गुट में बने जो ग्रुप थे उसमें उसको पूर्वी ब्लॉक कहा जाता था। आर्थिक, तकनीकी विषय और सहयोग प्राप्त करने के लिए भारत ने गुटों से, दोनों गुटों से समान मित्रता रखने का प्रयास किया। तो आर्थिक तकनीकी सहयोग यानी कि तकनीकी ज्ञान सीखना और आर्थिक यानी कि व्यापारिक रूप से संबंध सही स्थापित रखना, इनके लिए जो है दोनों गुटों से भारत ने समान मित्रता के भाव रखे थे। स्वतंत्र विदेश नीति संचालन की इच्छा के कारण भी भारत ने गुट निरपेक्षता की नीति अपनाई थी। तो भारत ने पहले ही संविधान में जिक्र कर दिया था कि भारत विश्व में बने ऐसे किसी भी गुट का कोई सदस्यता हासिल नहीं करेगा, नहीं किसी के पक्ष में बोलेगा, वह केवल सही के लिए ही बोलेगा और सही के साथ खड़ा रहेगा। भारत तृतीय विश्व के देशों की स्वतंत्रता बनाए रखने का इच्छुक था। तो यहाँ पर कहा है कि भारत तृतीय यानी कि तीसरे विश्व के देशों की स्वतंत्रता, जो विकासशील देश थे, एक देश होता है अमीर जो विकसित हो चुका है वो पहले विश्व है, और जो दूसरा है वो है बिल्कुल गरीब, और जो तीसरा है वो है गरीब भी नहीं है और अमीर भी नहीं है, लेकिन वो मध्यम है, तो विकासशील है। अतः भारत ने शुरू से ही इन दोनों गुटों से अलग रहने की नीति अपनाई थी। हमारी विदेश नीति किसी भी गुट में शामिल न होकर सही को सही और गलत को गलत कहने पर आधारित रही है। भारत के लिए गुट निरपेक्षता का आंदोलन वैश्विक शांति तथा विकासशील देशों का सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक विकास का प्रतीक रहा है।
तो भारत की जो गुट निरपेक्षता की नीति रही है, वे सदा से ही वैश्विक यानी कि विश्व स्तर पर शांति स्थापित करने के लिए रही है और इसके साथ ही विकास की डगर पर आगे बढ़ने की रही है तथा विभिन्न क्षेत्रों और देशों के बीच में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक विकास का प्रतीक रही है। सामंजस्य बैठाने का कार्य करने वाली ये नीति भारत के द्वारा अपनाई जाती है और विशेष तौर से किसी भी युद्ध में अपना सक्रिय योगदान न देने की वजह से भारत को एक अच्छी नज़र से भी देखा गया है। इसके बाद द्वितीय विश्व युद्ध भी होता है, जिसमें जापान को बहुत ही ज़्यादा हानि होती है। तो उस समय भी एक कंडीशन अलग थी, लेकिन भारत ने अपना उसमें कोई भी सक्रिय रोल नहीं दिया था। फिर इसके बाद भारत अपने देश के लिए ही काफ़ी हद तक कार्य करता रहा। उसके लिए ही, उसकी गरीबी को मिटाने के लिए सभी तरह के डिसीज़न लेता रहा। किसी बाहरी हलचल में कोई विशेष रुचि भारत ने नहीं दिखाई। नंबर आता है हरित क्रांति का, कि किस तरह से हमारे देश में विभिन्न कार्य हुए। आज़ादी के बाद लोगों को पुनर्स्थापित किया गया, राज्यों का पुनर्गठन हुआ, फ्रांसीसी, पुर्तगाली उनको देश से निकाला गया, भारत गुट निरपेक्ष नीति को अपनाता है। तो बहुत से कार्य जो है भारत ने इन वर्षों में किए हैं। पहले आम चुनाव भी इसी समय होते हैं। तो देखिए अब हरित क्रांति की बारी है। तो देश के विभाजन के साथ ही बहुत सी उपजाऊ भूमि पाकिस्तान के पास चली गई। तो यहाँ आपको पता ही होगा कि जो सिंधु नदी है वो पाकिस्तान के बहुत बड़े एरिया को उपजाऊ बनाती है। तो बहुत बड़ी उपजाऊ भूमि पाकिस्तान के पास चली जाती है। 1960 ईस्वी के दशक में भारत चीन युद्ध और भारत पाकिस्तान युद्ध तथा सूखे ने हमारी अर्थव्यवस्था को कमजोर कर दिया था। तो 1960 के दशक की बात कही गई है तो उसमें युद्ध हुए थे हमारे देश के, हमारे पड़ोसी देशों के साथ, जिसकी वजह से हमारी आर्थिक कमजोरी देश की बढ़ती जा रही थी और उस पर भी जो सूखा पड़ा था उसने तो और भी जबरदस्त प्रहार किया था। इस कारण देश में खाद्यान्न संकट उत्पन्न हो गया था। परिणाम स्वरूप किसानों के लिए नई कृषि की घोषणा की गई। तो जब लोगों के खाने पीने के लिए कोई अनाज का भंडार ही नहीं बचा था तो यहाँ पर किसानों के लिए एक नई कृषि नीति बनाई गई। इस नीति के तहत उत्तर भारत के पंजाब, हरियाणा व पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सस्ते और उन्नत बीज उन्नत बीज, खाद एवं तकनीक के प्रयोग को प्रोत्साहन दिया गया। तो किसानों को अच्छी तकनीक सिखाई गई, उनको अच्छे बीज प्रोवाइड करवाए गए और उनको सभी तरह के यंत्र ताकि वो ले सके, इसके लिए उनको लोन दिया गया और जो कृषि विधि है वो भी उनको सिखाई गई। इस कृषि नीति के माध्यम से किसानों को बिजली, सिंचाई व सस्ते ऋण देने की व्यवस्था की गई। परिणाम स्वरूप 1970 ईस्वी के दशक की शुरुआत तक आते आते देश में गेहूँ, चावल और मक्का की खेती में अढ़ाई गुना तक वृद्धि हो गई। तो यहाँ पर अढ़ाई का मतलब है कि डबल होने के बाद फिर से आधी, यानी कि ढाई गुना की वृद्धि हो जाती है 1970 के दशक की शुरुआत में आते आते। और कौन कौन सी फ़सलों में ये ढाई गुना की वृद्धि होती है तो वो है गेहूँ, चावल और मक्का। इनकी कृषि में हमारा देश बहुत ही ज़्यादा सक्षम होता चला जाता है। अब इस दौर में कृषि उत्पादन में हुई तीव्र वृद्धि को ही हरित क्रांति कहा जाता है। तो इस समय के दौरान जो तीव्र वृद्धि हुई थी हरित क्रांति इसी को ही कहा जाता है। क्यों हुआ था ऐसा? जी यहाँ 1970 के दशक की शुरुआत की बात कही गई है। तो 1965-66 में पंजाब यूनिवर्सिटी जो वल्लभ पंत यूनिवर्सिटी है, उसके प्रोफेसर इंग्लैंड गए थे और वहाँ से वो हरित क्रांति की जो तकनीक थी, जिसमें एक ही सीड से, एक ही दाने से बहुत सारे दाने प्राप्त किए जा सकते थे, उपज की जो पैदावार है उसको बढ़ाया जा सकता है, वो तकनीक सीख करके आए थे। इसीलिए इस 1970 के दशक की बात बताई है कि यहाँ पर 70 के आते आते हमारा जो खाद्यान्न है वो भंडार भर गया था और भरने लग रहा था। अब हम अगर बात करें यहाँ पर क्रांति केवल हरित क्रांति के नाम से नहीं होती है, क्रांति कई तरह की आई है हमारे देश में और यहाँ वो उत्पादन से ही संबंधित रही हैं। हरित क्रांति यह कृषि उत्पादन से संबंधित है। दूसरी है पीली क्रांति, यह तिलहन उत्पादन से संबंधित है। और तीसरी क्रांति है नीली क्रांति, यह मत्स्य पालन से संबंधित है। फिर श्वेत क्रांति है, यह दूध उत्पादन से संबंधित है। तो बहुत ही जबरदस्त यहाँ क्रांतियों के विषय में पता चला है। डियर स्टूडेंट, इन क्रांतियों से संबंधित एक ना एक क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में जरूर पूछ लिया जाता है, तो इनके विषय में अच्छे से डिटेल से आपको समझ लेना चाहिए। अब यहाँ बात करते हैं आपातकाल का दौर। तो आपातकाल का क्या दौर रहा, क्या कारण थे आपातकाल लागू करने के, ऐसा क्यों हुआ कि देश में आपातकाल हुआ? तो देखते हैं, आज़ादी के बाद 1975 ईस्वी में भारत ने सबसे बड़े सबसे बड़े राजनीतिक संकट का अनुभव किया? तो भारत ने अब तक के सबसे बड़े राजनीतिक संकट का अनुभव 1975 में किया था। 1971 ईस्वी में चुनी गई इंदिरा गांधी की सरकार गरीबी हटाओ के नारे के साथ सत्ता पर काबिज हुई थी। तो इंदिरा गांधी जब चुनाव लड़ रही थी तो उसने गरीबी हटाओ का नारा दिया था और इसी नारे के दम पर इंदिरा गांधी देश की प्रधानमंत्री बनती है। सरकार बनने के एक वर्ष के अंदर ही दिसंबर 1971 ईस्वी में भारत पाकिस्तान युद्ध और बांग्लादेश का निर्माण हुआ। तो दिसंबर 1971 में ही भारत पाकिस्तान का युद्ध हो जाता है और इसमें बहुत क्षति होती है दोनों देश की सेनाओं को। फिर इसी को शांत करने के लिए बांग्लादेश का निर्माण होता है, जिसे पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। इससे इंदिरा गांधी की लोकप्रियता में वृद्धि ज़रूर हुई, लेकिन अन्य मुद्दे जैसे मंदी, बेरोजगारी, गरीबी, खाद्य पदार्थों की कमी, बांग्लादेशी शरणार्थियों की समस्या, सूखा और मानसून की असफलता से जनता में असंतोष बढ़ने लगा था। तो यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि यह जो उन्नीस सौ इकहत्तर में युद्ध चला था, इसके बाद हालात और बिगड़ते चले गए और बहुत से मुद्दे थे जिसमें बाजारों में मंदी आ गई थी, जो युवा थे वो बेरोजगार थे, गरीबी बढ़ती जा रही थी, खाद्यान्न पदार्थों की कमी हो चुकी थी और बांग्लादेशी जो शरणार्थी थे उनकी समस्या अलग से थी, सूखे पड़ रहे थे कहीं पर तो मानसून देरी से आ रहा था। इन सभी की वजह से एक असंतोष बढ़ने लगा था और राष्ट्रव्यापी हड़तालों व छात्र आंदोलनों के कारण देश में कानून व्यवस्था की स्थिति निरंतर बिगड़ती जा रही थी। इनमें से मुख्य तौर पर गुजरात और बिहार के छात्र आंदोलनों से कानून व्यवस्था की स्थिति और भी चिंताजनक हो गई थी। तो कहने का मतलब है कि इस भूखमरी के हालात में, तंगी के हालात में हमारे देश के अलग-अलग राज्यों में छात्रों ने तो कहीं पर, कामगारों ने तो कहीं कहीं पर किसानों ने जगह जगह हड़तालें शुरू कर दी थी, जिसकी वजह से देश की अर्थव्यवस्था रुक गई थी। और इस कारण उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी तक आते आते इंदिरा गांधी की सरकार से जनता का एक बड़ा हिस्सा नाराज हो गया था। तो यहाँ पर इंदिरा गांधी की जो सरकार थी उसके इन सभी दशाओं की वजह से एक बहुत बड़ा जो हिस्सा था जनसंख्या का वो इंदिरा गांधी की सरकार से नाराज हो गया था। 12 जून 1975 ईस्वी को इलाहाबाद उच्च न्यायालय द्वारा दिए गए फैसले में इंदिरा गांधी को चुनाव में अनुचित आचरण का दोषी करार दिया गया। तो यहाँ पर इलाहाबाद इलाहाबाद उच्च न्यायालय वह 12 जून 1975 को एक फैसला सुनाता है और उसमें इंदिरा गांधी को चुनाव में जीतने के लिए अनुचित साधन प्रयोग करने का दोषी करार दिया जाता है। इस फैसले के अनुसार अब वह किसी भी पद पर नहीं रह सकती थी। तो कोर्ट के आदेश की पालना करते हुए इंदिरा गांधी अब किसी भी सम्मानित पद पर नहीं रह सकती थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक चित्र यहाँ दिखाया गया है और ये 12 बजे का चित्र है। 12 बजे जो सुबह या रात जो हम कहते हैं ठीक रात के 12 बजे, तो वो अगला दिन का आगाज होता है। जून 26 यानी कि 26 जून 1975 को PM Indira Gandhi declared emergency. अब हम देखेंगे आगे क्या बताया गया है। इस दौरान लोकनायक के नाम से प्रसिद्ध जयप्रकाश नारायण जेपी यानी कि जयप्रकाश नारायण ये लोकनायक के नाम से जाने जाते हैं और इंदिरा गांधी की इन गलत नीतियों का खुलकर विरोध कर रहे थे। तो इंदिरा गांधी की इन नीतियों का खुलकर विरोध कर रहे थे हमारे जेपी। आगे देखते हैं क्या बताया गया है। तो यहाँ उन्होंने खुल करके इसका विरोध किया था इंदिरा गांधी जी की नीतियों का, और वे भ्रष्टाचार, महँगाई, गरीबी को लेकर सरकार के खिलाफ सत्याग्रह और अहिंसक आंदोलन कर रहे थे। तो इस तरह से सरकार को उन्होंने घेरा था। जनसंख्या के एक बहुत बड़े हिस्से को अपने साथ लेकर के लोगों में जागरूकता लाने का प्रयास कर रहे थे और उन्होंने देश में उपजे राजनीतिक संकट और न्यायालय के फैसले के आधार पर भी इंदिरा गांधी पर अपने पद से त्यागपत्र देने का दबाव बनाया था। और वह बार-बार एक ही डिमांड कर रहे थे इन सभी जनसभाओं में कि इंदिरा गांधी अपने जो पद है उससे त्याग पत्र दे और सरकार झुक जाए, मतलब और सरकार सरेंडर कर दे। तो ये बार-बार वहां पर डिमांड उठाई जा रही थी कि यहाँ पर तानाशाही नहीं चलेगी, इस तरह के नारे लगाए जा रहे थे। और फिर आगे देखते हैं, जेपी ने राष्ट्रकवि दिनकर की पंक्तियों यानी कि सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, तो ये एक पंक्ति है कवि दिनकर की, हिंदी के बहुत ही पहुँचे हुए कवि हुए हैं। इनकी कविताएँ बहुत ही ज़्यादा आकर्षित करने वाली होती हैं और उनकी ये पंक्तियाँ हैं कि सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। इस पंक्ति को लेकर के जेपी ने ये नारा दिया।
और कहा कि जनता आती है को नारे का रूप दे दिया। इंदिरा गांधी ने स्वयं को चारों ओर से घिरा या घिरता हुआ देखकर 25 जून 1975 ईस्वी को अपनी सत्ता बचाने के लिए आपातकाल की घोषणा कर दी। तो इंदिरा गांधी को जब लगा कि अब कोई चारा नहीं है, अब देश धीरे धीरे उनके खिलाफ इकट्ठा हो रहा है तो उस स्थिति को संभालने के लिए, अपनी गद्दी को संभालने के लिए उन्होंने जो इमरजेंसी थी, आपातकाल था, उसको लागू कर दिया। आपातकाल लगने के तुरंत बाद प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया गया और प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया गया। प्रेस खुल करके किसी भी विषय पर नहीं बोल सकती थी। तो देखिए, यहाँ पर आपातकाल के विषय में बताया है क्या होता है ये। तो आपातकाल की घोषणा जब करती है इंदिरा गांधी, और वो समय था 26 जून 1975, ये आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर रात के 12 बजे करती है, तो यहाँ 25 जून 1975 आया है। और फिर देश में आंतरिक व बाहरी संकट के कारण केंद्र व राज्य सरकारों की सारी शक्तियाँ राष्ट्रपति के हाथ में आ जाना। तो यहाँ पर बाहरी और आंतरिक सिचुएशन जब बिगड़ जाए या संकट आ जाए तो उन, उस अवस्था में केंद्र और राज्य सरकार की जितनी भी शक्तियाँ होती हैं वो सारी राष्ट्रपति के पास उनके हाथों में आ जाती है, उसे राष्ट्रपति शासन भी कहते हैं। अब हम देखते हैं आपातकाल लगने के बाद जब प्रेस पर प्रतिबंध लगाए जाते हैं तो सरकार के विरुद्ध आंदोलन में शामिल जयप्रकाश नारायण व अन्य विपक्षी नेताओं जैसे मोरारजी देसाई, अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी, चरण सिंह और चंद्रशेखर तथा असंख्य छात्र नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। तो इंदिरा गांधी के खिलाफ इस जन आक्रोश में जो जन आंदोलन चल रहा था उसमें ये सभी बड़े बड़े लीडर शामिल थे। अभी हमने आपको बताया कि कौन कौन ये लीडर शामिल थे। मोरारजी देसाई और अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी, चरण सिंह, चंद्रशेखर और बहुत से असंख्य यहाँ बताया है कि जो छात्र नेता थे वो भी गिरफ्तार कर लिए गए। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पर भी प्रतिबंध लगाकर उसके प्रमुख कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसे हम आरएसएस कहते हैं। उस संघ के यानी कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पर भी प्रतिबंध लगा दिया।
और आपातकाल के दौरान एक लाख से अधिक लोगों को गिरफ्तार किया गया था। इतनी भारी संख्या में भारत में लोगों को गिरफ्तार किया गया था आपातकाल के समय। इस दौरान अनेक संवैधानिक संशोधनों द्वारा संसद को निष्प्रभावी बना दिया गया। तो यहाँ पर जो संसद होती है, जो किसी भी देश की सबसे बड़ी ताकत होती है, शक्ति होती है, उसको निष्क्रिय सा कर दिया था इस समय। और जिन राज्यों में विपक्षी दलों की सरकारें थी उनमें से अधिकांश को बर्खास्त कर दिया गया था। तो विपक्षी दलों यानी कि कांग्रेस के अलावा अगर किसी राज्य में सरकार थी तो उस सरकार को खारिज कर दिया गया था। परिवार नियोजन यानी कि नसबंदी कार्यक्रम को भी सख्ती से लागू किया गया। तो ये जो है जनसंख्या को कंट्रोल करने के लिए सरकार एक नियोजन प्लान लेकर के आई थी, जिसे नसबंदी के द्वारा जनसंख्या को रोकने का कार्य सौंपा गया था। और हालांकि आपातकाल के दौरान हो रही ज्यादतियों का जनता ने तीव्र विरोध जारी रखा। तो ये आपातकाल के दौरान जो जितने भी ज्यादतियां यानी कि उन पर परेशानियां थोपी जा रही थी, उन्हें तकलीफें जो जनता को दी जा रही थी, उसका विरोध जनता ने अपने तरह से जारी रखा, जिसके फलस्वरूप तत्कालीन सरकार को, तत्कालीन यानी कि उस समय की जो सरकार थी उसको 21 मार्च 1977 ईस्वी को आपातकाल समाप्त करने पर मजबूर होना पड़ा। तो सरकार को दो साल लग गए लगभग यहाँ पर इस आपातकाल को समाप्त करने के लिए। इसी साल देश में आम चुनाव हुए थे। तो 1977 में ही देश में आम, आम चुनाव होते हैं, जिसमें गैर कांग्रेसी दलों की पहली गठबंधन सरकार बनी थी। तो यहाँ देखिए, पहली गठबंधन सरकार बनी थी गैर कांग्रेसी दलों की पहली बार। इससे पहले कांग्रेस का ही शासन पर राज रहा है उन्नीस सौ सतहत्तर तक, और सतहत्तर में ही मार्च के बाद गैर कांग्रेसी पहली सरकार बनती है हमारे देश में। तो यहाँ पर देखिए एक और ऐसी जानकारी मिल रही है, शाह शाहबानो मामला क्या था इसके विषय में जानते हैं। कौन थी ये शाहबानो जिसका जिक्र हमारी हिस्ट्री की बुक में किया गया है। तो भारत में लंबे समय से मुस्लिम धर्म में किसी न किसी रूप में तीन तलाक की प्रथा रही है। तो तीन तलाक की प्रथा के खिलाफ हमारे देश में जो है जागरूकता फैलाई जा रही थी और ये प्रथा फिर भी हमारे देश में रही है और आज भी है। पांच बच्चों की मां बासठ वर्षीय शाहबानो नामक मुस्लिम महिला को उसके पति ने तीन तलाक दे दिया था। तो देखिए यहाँ पर बासठ वर्षीय, यहाँ तो हमारे समाज में साठ वर्ष का होते ही रिटायरमेंट की उम्र आती है और बूढ़ा बूढ़ी जो है अपने परिवार को पूरा समय देते हैं। और यहाँ देखिए क्या हो रहा है। बासठ वर्षीय शाहबानो नामक एक मुस्लिम महिला थी और उसके पति ने उसे तीन तलाक दे दिया था। बोले, ये भी कोई बात हुई और उस पर भी उसके पाँच बच्चे थे। पति द्वारा गुजारे भत्ते से इनकार कर दिए जाने पर शाहबानो ने न्याय, न्यायालय की शरण ली थी। तो शाहबानो ने कहा कि भाई अब मैं भी बुजुर्ग हो चली हूँ और पांच पांच बच्चे हैं, मुझे भी अपना जीवन अच्छे से जीना है। तो उसने अपने पति से गुजारे के लिए, गुजारे भत्ते की मांग की। तो उसके पति के द्वारा इनकार करने पर शाहबानो न्यायालय की शरण लेती है, यानी कि उसमें केस करती है। यह फैसला शाहबानो के पक्ष में आया। तो जज ने भी जो है शाहबानो की सिचुएशन को देखते हुए फैसले में उसकी ओर काफ़ी झुकाव किया, लेकिन गुजारा भत्ता बढ़वाने के लिए शाहबानो ने उच्च न्यायालय में याचिका डाली। तो यहाँ पर पहली जो न्यायालय थी उसने ये तो कहा था कि भत्ता मिलना चाहिए, लेकिन कोई निश्चित रकम नहीं बताई थी। तो उसको बढ़ाने के लिए, तय करने के लिए शाहबानो उच्च न्यायालय में याचिका डालती है। उच्च न्यायालय ने गुजारा भत्ता बढ़ाने का आदेश दिया और उच्च न्यायालय ने भी आदेश दिया कि भत्ता देना चाहिए, और परंतु निर्णय के विरुद्ध उसके पूर्व पति ने सर्वोच्च न्यायालय में अपील की। अब यहाँ पर सबसे ऊंची जो न्यायालय है हमारे देश की, सर्वोच्च न्यायालय जिसे सुप्रीम कोर्ट कहते हैं, उसमें उसके पति ने अपील कर दी शाहबानो के जो फेवर में डिसीजन आया था उसके खिलाफ। उन्नीस सौ ईस्वी में उच्चतम न्यायालय ने मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के आदेश को सही साबित करते हुए शाहबानो के पक्ष में फैसला दिया। तो यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट थी उसने भी निचली अदालतों के फैसलों को सही मानते हुए शाहबानो के पक्ष में ही अपना फैसला सुनाया। न्यायालय द्वारा दिया गया यह फैसला मुस्लिम समाज, विशेषकर महिलाओं के लिए बड़ा प्रगतिशील कदम हो सकता था। लेकिन तो यहाँ देखने वाली बात है कि जो आ, हमारी अदालत है उसने जो फैसला सुनाया था, यहाँ पर जो मुस्लिम महिला थी उसको देखते हुए हमारे देश के सभी मुस्लिम महिलाओं के लिए सकारात्मक एक कदम उठने वाला था, प्रगति उनके जीवन में आने वाली थी। लेकिन इस फैसले का पुरातन पंथी मुस्लिम नेताओं तथा संगठनों द्वारा विरोध करते हुए सरकार पर दबाव बनाया गया। तो देखिए यहाँ पर जो पुरातन यानी कि पुरानी धारणाओं को लेकर चलने वाले जो पंथ हैं, जो समूह में रहने वाले जो लोग हैं, जो पुराने विचारों को आगे बढ़ाते हैं, उन्हीं लोगों ने इस बात को लेकर के, इस मुद्दे को सॉल्व करने के लिए मुस्लिम समाज के उन लोगों ने सरकार पर दबाव बनाया। तो देखिए यहाँ पर एक चित्र में दिखाया गया है, जीत कर भी हार गई थी शाहबानो। तो शाहबानो न्यायालय में जीती, फिर उच्च न्यायालय में जीतती है और फिर उच्चतम न्यायालय में भी जीतती है और फिर भी वो हार जाती है। ऐसा कैसे हुआ वो हम आपको जरूर बताएंगे कि वो जीत कर भी कैसे हारती है। तो डियर स्टूडेंट देखिए, दबाव बनाया गया था सरकार पर मुस्लिम संप्रदाय के द्वारा। परिणाम स्वरूप राजीव गांधी सरकार ने, तो राजीव गांधी की जो सरकार थी उसने 1986 ईस्वी में संसद में कानून बनाकर, संसद में कानून बनाया था 1986 में, सर्वोच्च न्यायालय के फैसले को पलट दिया था। तो सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला शाहबानो के फेवर में दिया था, लेकिन संसद जो कानून बनाती है सर्वोच्च न्यायालय उस पर कार्य करता है और उस कानून को बदलना है तो फिर जनता यानी कि पूरे देश की जो जनता है जिन प्रतिनिधियों को जीत करके भेजती है, अगर वो सारे एग्री करके किसी डिसीजन को बदलना चाहें तो पलटा जा सकता है। यहाँ पर इसी ताकत के आधार पर राजीव गांधी ने सर्वोच्च न्यायालय के फैसले को पलट दिया था। हालांकि सरकार की इस तुष्टीकरण की नीति का कई महिला संगठन और मुस्लिम महिलाओं की जमातों तथा बहुत से बुद्धिजीवियों ने जोरदार विरोध किया था। ऐसा नहीं है कि भाई प्रधानमंत्री और संसद ने मिलकर के सुप्रीम कोर्ट के फैसले को बदल दिया हो और कहीं से आवाज भी न उठे। तो हमारे देश के जो महिला संगठन थे या मुस्लिम महिलाओं की संगठन थे और बुद्धिजीवी जो लोग थे, उन्होंने इस तुष्टीकरण की तुष्टीकरण की नीति को जो है पुरजोर विरोध किया था। और ये तुष्टीकरण की नीति का मतलब है कि अपना स्वार्थ साधने के लिए किसी विशेष समुदाय का लाभ देना, है ना। तो यहाँ देखिए, परंतु सरकार के दखल के कारण शाहबानो उच्च न्यायालय में जीतने के बाद भी हार गई। तो यही कारण था कि राजीव गांधी ने अपनी सरकार को बचाने के लिए ऐसा किया था। अब देखिए, क्रियाकलाप है। क्रियाकलाप शाहबानो से जुड़े मामले में न्यायालय द्वारा हाल ही में जो निर्णय दिया गया है उस पर रिपोर्ट तैयार करें। तो रिपोर्ट तैयार करने की बात है, तो आगे देखते हैं। तो यहाँ पर आर्थिक नियोजन और विकास आया है। इस चैप्टर में हम देखेंगे आर्थिक नियोजन और विकास के क्या मायने रहे इन 50 वर्षों में भारत के लिए। तो 1944 ईस्वी में ही भारत में आठ बड़े उद्योगपतियों ने बॉम्बे प्लान के रूप में भूमि सुधार, सरकारी या सहकारी पद्धति, योजनागत विकास के लिए आर्थिक परियोजन।
प्रस्तुत किया। तो यहाँ पर हमारे देश में पहले तो उद्योग थे नहीं और थे तो लघु स्तर पर थे, छोटे-छोटे उद्योग थे, लेकिन 1944 में हमारे देश के आठ बड़े उद्योगपतियों ने मिलकर के बॉम्बे प्लान बनाया और इसके तहत बड़े-बड़े उद्योग स्थापित करने की उन्होंने चेष्टा की। लेकिन देश में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सरकार द्वारा बड़े-बड़े सरकारी संस्थानों की स्थापना तथा समाजवाद के विस्तार पर बल दिया गया। तो यहाँ समाजवाद को मजबूत किया गया, समाज को मजबूत किया गया और जो सरकारी संस्थान थे वो स्थापित किए गए। इस दिशा में प्रधानमंत्री नेहरू ने अर्थव्यवस्था के पुनर्निर्माण के लिए 15 मार्च 1950 ईस्वी को सलाहकारी संस्था योजना आयोग की स्थापना की थी। तो यहाँ पर जो 15 मार्च 1950 की बात कही गई है तो प्रधानमंत्री पहले नेहरू जी थे, उन्होंने अर्थव्यवस्था को पुनर्निर्माण निर्मित करने के लिए एक योजना आयोग की स्थापना की थी। इसके बाद इसके बाद हम देखेंगे, लेकिन यहाँ देखिए आर्थिक नियोजन के विषय में यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें निर्धारित उद्देश्यों को एक निर्धारित सीमा में पूरा करने के लिए उपलब्ध संसाधनों का बेहतर उपयोग किया जाता है। तो ये आर्थिक नियोजन कहलाता है कि वे संसाधनों का इस तरह से उपयोग किया जाए कि वो आने वाले समय के लिए भी हमारे पास बने रहे और जो प्रेजेंट में यूज करने वाले हैं उनके ऊपर भी ज़्यादा दबाव न हो। तो यहाँ आगे देखते हैं, इसके बाद 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन ईस्वी को राष्ट्रीय विकास परिषद की भी स्थापना की गई। तो यहाँ पर राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना की गई थी कब? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को की गई थी। इस समय जवाहरलाल नेहरू ही भारत के प्रधानमंत्री थे। इसका मुख्य कार्य योजना आयोग द्वारा दी गई सलाहों और योजनाओं पर संशोधित दिशा निर्देश देना था। तो दिशा निर्देश देना था जो योजना आयोग द्वारा जो भी सलाह बनाई जाती थी उनके ऊपर। तत्कालीन सोवियत संघ की पंचवर्षीय योजना से प्रभावित होकर भारत में भी पंचवर्षीय योजनाएँ लागू की गई। तो ये जो सोवियत संघ था हमारे देश के लिए बहुत से इसने सहयोग दिए हैं। तो सोवियत संघ में पंचवर्षीय योजनाएँ लागू होती थी, वो वहां की सरकार अपने क्षेत्र में करती थी। उसी के आधार पर हमारे देश में भी ये पंचवर्षीय योजनाएँ लागू हुई हैं। और फिर हम देखते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था तथा कठोर सरकारी नियमन के कारण स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा का वातावरण विकसित नहीं हो पाया। तो यहाँ पर मिश्रित अर्थव्यवस्था थी और कठोर सरकारी नियम थे, जिसकी वजह से जो स्पर्धा थी उसका वातावरण विकसित नहीं हो पाया था। समय समय पर लागू की गई आर्थिक औद्योगिक नीतियाँ भी पर्याप्त सुधार नहीं कर पाई। तो हमारी सरकार ने बहुत से जो है आर्थिक नीतियाँ अपनाई थी देश में अलग अलग क्षेत्रों में उनका विकास करने के लिए, लेकिन फिर भी वो नीतियाँ जो है पर्याप्त सुधार नहीं कर पाई थी। उधर 1980 के दशक में विभिन्न सरकारों द्वारा अपनाई गई आर्थिक नीतियों के कारण उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी तक आते आते भारतीय अर्थव्यवस्था कमजोर हो चुकी थी। तो बार बार 1980 से लेकर के आर्थिक नीतियाँ अपनाई गई थी हमारे देश के अलग अलग राज्य सरकारों के द्वारा और सरकार केंद्र सरकार के द्वारा, जिस पर धन अधिक खर्च होता था लेकिन उसका रिजल्ट नहीं आता था। तो उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी तक आते आते भारतीय अर्थव्यवस्था कमजोर हो चुकी थी। तो यहाँ पर कर्जे लेने शुरू कर दिए थे भारत ने। विदेशी ऋणों के भुगतान के लिए भारत को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एवं विश्व बैंक का दरवाजा खटखटाना पड़ा। तो यहाँ पर दो बड़े जो विश्व के लेवल के जो पैसा प्रोवाइड करवाते हैं उस पर ब्याज पर, तो उसके लिए यहाँ पर हमारी सरकार को इनका दरवाजा दरवाजा जो है खटखटाना पड़ा था। और वो कौन से थे? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक। इस आर्थिक संकट का सामना करने के लिए भारत को सैंतालीस टन सोना गिरवी रखना पड़ा था। सैंतालीस टन बहुत ज्यादा हो जाता है, बहुत ज्यादा, सैंतालीस टन खरबों रुपए का ये सोना गिरवी रखना पड़ा था उस समय देश को आर्थिक संकट से उबारने के लिए। और पता नहीं उस समय से हमारा देश ऐसा सैंतालीस टन सोना देकर जो है आर्थिक संकट से उबर ही रहा है, तब से आज तक उबरा नहीं है लेकिन लगातार उबर रहा है। ये आर्थिक संकट पता नहीं ये क्या है, ये रबड़ की तरह बढ़ता ही जा रहा है, कब ये खत्म होगा। तो यहाँ तक कि हमारे देश ने अपना लगभग 50 टन सोना भी इसमें खपा दिया, फिर भी ये संकट जो है खत्म नहीं हो रहा। तो देखिए, अतः भारत को उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में आर्थिक अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक की शर्तों को मानते हुए अर्थव्यवस्था में आर्थिक सुधार करने पड़े। तो यहाँ पर जो विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष थे, उन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में जब भारत ने इनसे ऋण लिया तो उन्होंने कुछ आर्थिक शर्तें भी मानने के लिए मजबूर किया था भारतीय सरकार को। तो इसके बाद भी भारत द्वारा आर्थिक उदारीकरण की नीति अपनाते हुए विकास के पथ पर आगे बढ़ने का प्रयास जारी रहा।
तो इसी समय के दौरान जब उन्नीस सौ इक्यानवे में ये सारी घटनाएँ घट रही थी तो हमारे देश ने भी विश्व के लिए अपने जो द्वार थे, ट्रेड के द्वार जिसे बोलते हैं, व्यापार की दृष्टि से वो खोल दिए थे और इसमें बहुत ही ज़्यादा योगदान हमारे जो उद्योगपति थे, उन्होंने अपनी तरफ़ से पूरा सहयोग किया था। ये देश अपने 50 वर्षों की आज़ादी में बहुत ही ज़्यादा उतार चढ़ाव देखता है, सरकार की तानाशाही भी देखता है तो जनता का सहनशीलता होना भी देखता है। तो कहीं ना कहीं विज्ञान अपनी उन्नति के लिए आगे बढ़ रहा था तो भारत जो विदेशी नीति थी उसको भी अपना करके अपने पड़ोसी देशों के साथ अच्छा व्यवहार कर रहा था। अब हम भारत की वैज्ञानिक उन्नति के विषय में चर्चा करते हैं। तो वैज्ञानिक उन्नति की बात करें तो आज वर्तमान समय में भारत का डंका पूरे विश्व भर में बज रहा है। अब भारत चाँद और मंगल के साथ साथ सूर्य की कक्षा में भी प्रवेश कर गया है। इसी के साथ साथ भारत पृथ्वी के अंदर का भी अनुमान लगाने का और जो सर्वे है या फिर खोजबीन है वो करने का पूरा प्रयास कर रहा है। भारत ने वैज्ञानिक उन्नति में जितना आगे कदम बढ़ा दिया है, शायद ही किसी देश ने इतने कम समय में किया हो। अमेरिका और रूस जैसे अंतरिक्ष के महारथी भी भारत की वैज्ञानिक उन्नति को सलाम कर रहे हैं और भारत ने एक के बाद एक विभिन्न अंतरिक्ष यानों को भेज करके अपना जो दबदबा है वो स्पेस लेवल पर जमा दिया है। अब विभिन्न संगठनों के द्वारा भारत की तरफ़ बड़ी उम्मीदों से देखा जाने लगा है कि भारत हमें छानबीन करके कुछ नई खोज करके विशेष जानकारियाँ प्रोवाइड करवाने वाला है। तो यहाँ पर किसी भी तरह से हमारे जो ये अंतरिक्ष या फिर वैज्ञानिक उन्नति है, इसमें बहुत हद तक बड़े बड़े जो प्लान्स हुए हैं, जो वैज्ञानिकों के द्वारा तैयार किए गए हैं, उनको अमली जामा पहनाने में हमारी सरकार या विज्ञान मंत्रालय के द्वारा बहुत अहम भूमिका निभाई गई है। तो देखते हैं, भारत को विकास के नए मार्ग पर ले जाने के लिए हमारे वैज्ञानिकों की अहम भूमिका रही है। तो वैज्ञानिकों की अहम भूमिका रही है, चाहे वो कृषि विज्ञान हो, चाहे वो भूगोल हो या फिर इकोनॉमिक्स हो, मतलब अलग अलग तरह के विज्ञान और उनकी शाखाएँ होती हैं और वो हमारे बीच में अपना कार्य करती हैं। उन्नीस ईस्वी में भारत ने वैज्ञानिक अनुसंधान व प्राकृतिक संसाधनों से संबंधित मंत्रालय स्थापित किया था। तो हमारे देश में वैज्ञानिक मंत्रालय स्थापित किया था और ये वैज्ञानिक मंत्रालय अनुसंधान कार्य करता है और प्राकृतिक संसाधनों के विषय में अपनी रिपोर्ट तैयार करता है। फिर इसरो, बार्क एंड यहाँ पर बताया गया है आईआईटी जैसी संस्थाओं के अंतर्गत हुए अनुसंधान कार्यों के कारण भारत वैज्ञानिक उन्नति की ओर अग्रसर हुआ है। तो यहाँ पर विशेष तौर से नाम आए हैं, इसरो है, इसरो इंडियन स्पेस सेंटर है और इंडियन स्पेस रिसर्च सेंटर है और बार्क है यहाँ पर। फिर इसके बाद ये भारत का ही संगठन है, संस्था है और यहाँ पर आईआईटी के विषय में बताया गया है, इंडियन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो इनकी वजह से अनुसंधान जो कार्य हैं वो भारतीय वैज्ञानिक उन्नति की ओर बहुत ही तीव्र गति से बढ़ रही हैं। होमियो जहांगीर भाभा, होमियो जहांगीर बाबा और यहाँ पर विक्रम साराभाई, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, कस्तूरी रंगन इत्यादि वैज्ञानिकों के अथाह प्रयास से भारत पृथ्वी, नाग, अग्नि, आकाश, ब्रह्मोस इत्यादि मिसाइलों का निर्माण कर सका है। तो भारत ने अत्यधिक तरक्की करते हुए बहुत सी मिसाइल बनाई है। यहाँ तक कि एक वैज्ञानिक को तो मिसाइल मैन के नाम से भी प्रसिद्धि प्राप्त हुई है। हमारे देश में जो एटॉमिक प्रणाली है उसकी शुरुआत करने वाले होमी जहांगीर भाभा थे। फिर यहाँ पर इसरो में विशेष योगदान देने वाले विक्रम साराभाई रहे हैं। फिर एपीजे अब्दुल कलाम के तो क्या कहने, बहुत ही जबरदस्त तरीके से इन्होंने साइंस में भारत को आगे बढ़ाया है और ये भारत के राष्ट्रपति भी रहे हैं। एक के बाद एक इन सभी मिसाइलों पृथ्वी, नाग, अग्नि, आकाश, ब्रह्मोस इत्यादि का निर्माण किया, जिससे विश्व भर के सभी बड़े देशों के कान खड़े हो गए और वो सतर्क हो गए कि अब भारत भी उनके बराबर का बन गया है, अतः सीधे तौर पर उसको चुनौती देना मुमकिन नहीं है। 1974 ईस्वी और उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत ने परमाणु परीक्षण कर विशेष स्वयं को परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्र बनाया। तो यहाँ पर एक के बाद एक हमारे देश ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में राजस्थान के पोखरण में अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार के दौरान पाँच पाँच जो परमाणु परीक्षण थे वो किए। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने आगाज़ किया भारत राष्ट्र को परमाणु में संपन्न बनाने के लिए और इन परीक्षण के साथ ही दुनिया के बड़े बड़े देश यहाँ पर समर्पण कर देते हैं भारत की ताकत के आगे। भारत को विश्व में एक बड़ी सैनिक शक्ति बनाने के लिए हमारे वैज्ञानिकों की उल्लेखनीय भूमिका रही है। तो एक सैनिक शक्ति के रूप में भारत उभर रहा है, क्योंकि दुनिया के किसी भी देश में इतनी बड़ी युवा जो जनसंख्या है वो नहीं है जितनी कि भारत में पाई जाती है। भारत के प्रसिद्ध डॉक्टर वैज्ञानिक डॉक्टर रहे हैं एपीजे अब्दुल कलाम, विश्व में मिसाइल मैन के नाम से जाने जाते हैं। तो यहाँ उनके अथाह और अभूतपूर्व योगदान के लिए उनको एक नाम दिया गया और जिसे हम मिसाइल मैन के नाम से जानते हैं। भारत ने आर्यभट्ट, भास्कर, रोहिणी इत्यादि सैटेलाइट भेजकर अंतरिक्ष तकनीक में नाम कमाया। तो ये हमारे सैटेलाइट हुए हैं। तो भारत ने सबसे पहले जो सैटेलाइट भेजा था वो आर्यभट्ट था, फिर भास्कर और फिर रोहिणी नाम का सैटेलाइट अंतरिक्ष में स्थापित किया। आज भारत अन्य देशों के भी सैटेलाइट अंतरिक्ष में भेजने में सक्षम है, यानी कि बहुत से दूसरे देश भी अपने लिए सैटेलाइट भेजने के लिए भारत के साथ समझौता कर रहे हैं। यहाँ हम भारत की वैज्ञानिक उन्नति का एक चित्रण देख रहे हैं, किस तरह से यहाँ पर मिसाइलें दिखाई गई हैं और यहाँ पर रॉकेट लॉन्च जो हो रहा है उसका दृश्य, और फिर यहाँ जो हमारा यान चाँद के चक्कर लगा रहा है, यहाँ पर वो चित्र भी आप देख सकते हैं। अभी पिछले साल दो जो यान गए हैं चंद्रमा पर, एक यान अपने कुछ ही मात्र सेकंड से ही वो कामयाबी की तरफ जाते जाते रुक जाता है, लेकिन उसके बाद जो यान भेजा जाता है वह बिल्कुल सटीक तरीके से अपने मिशन को पूरा करता है। अब देखते हैं हम आगे। तो यहाँ पर भारत की विदेश नीति के विषय में जानेंगे कि भारत ने आज़ादी के बाद क्या नीति अपनाई है अपने अड़ोसी पड़ोसी देश और दूर दराज के देशों के साथ। तो किसी भी देश की विदेश नीति घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय कारकों पर आधारित होती है। तो घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय जो कारक होते हैं वो विभिन्न तरह के होते हैं और घरेलू रूप से इतिहास, संस्कृति, भूगोल और अर्थव्यवस्था ने भारत की विदेश नीति के उद्देश्यों और सिद्धांतों को निर्धारित किया है। तो यहाँ पर ऐतिहासिक, सांस्कृतिक, भौगोलिक अर्थव्यवस्था की बात की गई है और ये जो है भारत की विदेश नीति के विभिन्न उद्देश्यों और सिद्धांतों को निर्धारित करते हैं।
फिर हम अंतर्राष्ट्रीय कारक के रूप में क्षेत्रीय वातावरण, सीमा विवाद और शीत युद्ध की विदेश नीति निर्धारण में महत्वपूर्ण भूमिका रही है। तो भारत ने कभी किसी भी ग्रुप में, किसी भी शीत युद्ध में या फिर सीमा विवाद के क्षेत्र में स्वयं अपने दम पर सोल्व करने का प्रयत्न किया है। किसी तीसरे को इसमें शामिल होने का मौका नहीं दिया और न ही कभी भारत ने किन्हीं दो देशों के मामले में इंटरफेयर किया है। भारतीय विदेश नीति के प्रमुख स्तंभ पंचशील, गुट निरपेक्षता, स्वयं स्वतंत्रता, विदेश जो नीति है उसका संचालन और विकासशील देशों से एकजुटता एकजुटता और राष्ट्रीय तथा वैश्विक हित प्राप्त करने के लिए लक्ष्य आदि रहे हैं। तो भारत ने कभी किसी एक पक्ष का जो है उसकी तरफ से नहीं बोला है। भारत ने दोनों तरफ की बातों को देखते हुए ही अपने विचार प्रकट किए हैं हमेशा। उसने कभी भी किसी समूह में खुल करके अपनी तरफ से कोई सहयोग नहीं किया। पचास वर्षों के काल में भारत की विदेश नीति का अध्ययन तीन आधारों पर किया जाना चाहिए। तो तीन तीन आधारों पर हम इस विदेश नीति का अध्ययन कर सकते हैं जो भारत ने अपनाई है। तो नंबर एक में है भारत के पड़ोसी देशों से संबंध, तो यहाँ हम जानेंगे कैसे संबंध रहे हैं। दूसरा है महाशक्तियों से संबंध और तीसरा है भारत और संयुक्त राष्ट्र। तो इन तीनों पॉइंट पर हम विस्तार से जानेंगे। तो देखिए यहाँ पर पहला पॉइंट भारत के पड़ोसी देशों से संबंध कैसे रहे हैं हम ये जानेंगे। भारत के सात पड़ोसी देश इस प्रकार हैं। उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान, उत्तर में चीन और नेपाल, उत्तर पूर्व में भूटान और बांग्लादेश, पूर्व में म्यांमार और दक्षिण में श्रीलंका है। चीन और पाकिस्तान को छोड़कर अन्य देशों से भारत के संबंध अधिकतर सुखद रहे हैं, बहुत ही बढ़िया संबंध रहे हैं। हम सभी जो ये बचे हुए देश है इनके साथ हमारा व्यापार भी अच्छा चलता है, हमारी संस्कृति का बैलेंस भी अच्छे से बना रहता है, हमारा सामाजिक ढांचा भी अच्छा है और आदान प्रदान भी अच्छे से हो रहा है भारत और चाइना को छोड़ करके। तो भारत से संबंध देखते हैं, भारत भारत के संबंध हम पाकिस्तान से अब देखेंगे। भारत और पाकिस्तान के बीच ऐतिहासिक समानता, सांस्कृतिक एकरूपता और भौगोलिक निकटता तथा आर्थिक समरूपता के अवसर मौजूद हैं। तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मिलान करते हुए हम देख रहे हैं कि भारत और पाकिस्तान का जो सांस्कृतिक स्वरूप है, भौगोलिक स्वरूप है, आर्थिक स्वरूप है, वो उसमें बहुत ही ज़्यादा अवसर मौजूद हैं। लेकिन आज भी भारत पाकिस्तान संबंध स्पर्धा और तनाव, संघर्ष तथा युद्ध के दायरे से बाहर नहीं निकल पाए हैं।
तो इन लोगों के बीच में, दोनों देशों के लोगों के बीच में जो अंग्रेजों ने बीज बो दिया था फूट डालने का, वो आज भी पेड़ जो है और भी ज़्यादा अपना कद बढ़ाए हुए है और आगे बढ़ता जा रहा है। पाकिस्तान ने उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी, 1965 ईस्वी, 1971 ईस्वी और 1999 ईस्वी में भारत पर आक्रमण किए, परंतु भारत की वीर सेनाओं से पराजित हुआ। तो यहाँ पर एक के बाद एक चार बार प्रयास किए पाकिस्तान ने आक्रमण करने के, लेकिन हर बार भारत की सेनाओं के आगे उसकी एक न चली। हताश पाकिस्तान द्वारा भारत में पंजाब तथा जम्मू कश्मीर में परोक्ष आतंकवाद आतंकवाद को निरंतर प्रोत्साहित किया जा रहा है। तो अब जो पाकिस्तान है वो बिल्कुल ही सदे हुए और गुप्त तरीके से भारत के इन दोनों राज्यों में, पंजाब और जम्मू कश्मीर में वहाँ के युवाओं को आतंकवाद के साए में लेकर के आ रहा है और उनसे आतंकवादी जो गतिविधियाँ हैं वो करवाई जा रही हैं। हमारे देश को अंदर ही अंदर खोखला करने का प्रयास किया जा रहा है। अब हम देखते हैं चीन से संबंध। चीन भारत का बड़ा पड़ोसी देश है जो कि विश्व राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का इच्छुक है। तो चीन एक महत्वाकांक्षी देश है, यह अपने आज भी साम्राज्यवाद पर विश्वास रखता है और ये विश्व की राजनीति में महत्वपूर्ण पद पर बैठने का इच्छुक है और भूमिका निभाना चाहता है। भारत पहला गैर साम्यवादी देश था जिसने 1 जनवरी 1950 ईस्वी को साम्यवादी चीन को मान्यता दी। तो पहले जो है चीन को मान्यता नहीं थी, ये अलग-अलग राजाओं के द्वारा स्थापित एक क्षेत्र था, लेकिन भारत ने पहली बार इसको एक पूरा देश माना था और इसको 1 जनवरी 1950 को भारत ने साम्यवादी चीन को मान्यता दी। फिर यहाँ पर जवाहर, जो हमारे प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे, उन्होंने सुरक्षा परिषद में साम्यवादी चीन को स्थायी स्थान दिलाने के लिए कई बार प्रयास किए। तो जवाहरलाल नेहरू जी ने चीन को जो सुरक्षा परिषद है अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर, उसमें साम्यवादी चीन को स्थायी स्थान दिलवाने के लिए बहुत से प्रयास किए। विस्तारवादी प्रवृत्ति के चीन ने 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ ईस्वी को भारत पर ही भयानक आक्रमण कर दिया था। तो इतना सहयोग करने के बाद भी चीन ने जो है उसका रिप्लाई भारत पर आक्रमण करके देता है। 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को वह भारत पर बड़ा ही खतरनाक आक्रमण करता है और भारत को इस युद्ध में जान माल की भारी क्षति उठानी पड़ी, परंतु साम्यवादी चीन ने एक तरफा युद्ध विराम की घोषणा कर दी। तो पहले तो उसने आक्रमण किया, फिर हमारे देश में बहुत सारा नुकसान पहुंचाया, लोगों को मारा, सैनिकों को मारा, और फिर उसने एक तरफा जो है अपनी तरफ से ही युद्ध विराम की घोषणा कर दी। इस युद्ध से भारत की अंतर्राष्ट्रीय ख्याति व आत्मसम्मान को गहरी चोट पहुंची। तब से लेकर के आज तक भारत चीन संबंध तनाव और अविश्वास पर आधारित है। तो चीन कभी-कभी हमारे देश में आज भी घुसपैठ करने की कोशिश करता है। अरुणाचल प्रदेश का बहुत बड़ा जो एरिया है चीन ने अपने कब्जे में कर रखा है, लेकिन भारतीय सेना लगातार संघर्षरत है उस क्षेत्र को चाइना से छुड़वाने के लिए। और फिर भी चाइना के जो सैनिक है वो कभी कभार भारत की सीमा को लांघ कर भारत में प्रवेश करने का प्रयास है वो करते हैं।
का
तो आए दिन हम न्यूज भी देखते हैं कि भारतीय जो सैनिक है वो किस तरह से खदेड़ते हैं चाइना के सैनिकों को। और यहाँ पर जो समझौता हुआ है उस समझौते के तहत पांच बातों को रखा गया है और इसमें दोनों देश उनको मानते हैं कि इस सीमा पर भारत चाइना के बीच में कोई भी सैनिक हथियारों का इस्तेमाल नहीं करेगा, इसलिए यहाँ पर हाथापाई तो आए दिन होती रहती है। यहाँ हम चाइना के साथ हुए कुछ बातें जानते हैं, क्या आप जानते हैं? महत्वपूर्ण तथ्य है, चीन के साथ उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में भारी क्षति उठाने वाली भारतीय सेना ने ब्रिटिश काल में सारागढ़ी और हाइफा की लड़ाइयों में अद्भुत वीरता और अदम्य साहस का परिचय दिया था। तो यहाँ पर देखिए, जो उन्नीस सौ बासठ में हमारा देश नुकसान उठाता है चाइना के हाथों, तो कभी ब्रिटिश काल के दौरान इसी क्षेत्र में, चाइना के क्षेत्र में सारागढ़ी और हाइफा की लड़ाइयों में अद्भुत और अदम्य अपना साहस दिखाया था भारत के सैनिकों ने। अब हम देखते हैं नेपाल और भूटान के साथ भारत के संबंधों के विषय में। भारत और नेपाल के मध्य बड़े लंबे समय से गहरे सामाजिक, धार्मिक और सांस्कृतिक संबंध रहे हैं। दोनों के मध्य खुली सीमा विश्वास का प्रतीक रही है। तो नेपाल के और भारत के लोगों के बीच में आदान प्रदान होता रहता है। कोई भी नागरिक इन दोनों देशों में आ जा सकता है। भारत का नेपाल में जा सकता है, नेपाल का भारत में जा सकता है बगैर किसी वीजा के। इसी प्रकार हिमालय स्थित अन्य देश भूटान से भी भारत के घनिष्ठ संबंध रहे हैं। उन्नीस सौ उनचास ईस्वी की संधि ने दोनों देशों के मध्य चिरस्थायी मित्रता स्थापित कर दी। तो यहाँ पर भूटान और नेपाल जो है बहुत ही घनिष्ठ हमारे संबंध रहे हैं और यहाँ तक कि नेपाल के बाद भूटान के साथ उन्नीस सौ उनचास में जो संधि स्थापित हुई थी, उसमें बहुत ही ज़्यादा सहयोग एक दूसरे को करने के लिए बातें रखी गई थी। इन दोनों देशों से भारत के भावनात्मक संबंध हिंदू और बौद्ध धर्म के कारण जुड़ाव से भी रहे हैं। भूटान और नेपाल की भौगोलिक स्थिति भारतीय सुरक्षा की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। जब ये दोनों देश भारतीय सीमा के साथ लगते हुए हैं तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा प्रभाव डालती है भारत की सुरक्षा को लेकर के, तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोनों देशों की सीमाएँ जो कि भारत से लगती हैं। अब हम बात करते हैं श्रीलंका से संबंध क्या रहे हैं भारत के। तो श्रीलंका हिंद महासागर स्थित निकटतम पड़ोसी देश है। भारत और श्रीलंका के मध्य ऐतिहासिक, राजनीतिक, सामाजिक और धार्मिक संपर्क रहे हैं और ये प्राचीन समय से हमारे देश और श्रीलंका के बीच में संबंध रहे हैं। स्वतंत्रता के बाद दोनों देशों के बीच श्रीलंका स्थित तमिलों को लेकर मतभेद रहे। उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में भारत द्वारा शांति सेना भेजे जाने से तनाव अवश्य बढ़ गया था। जब तमिलों और सिंहलियों के बीच में आपने एक चैप्टर जो है आपके राजनीति से संबंधित है तो उसमें देखा होगा तो उन दोनों जातियों के बीच में वहाँ पर मतभेद हो जाते हैं, मारकाट होने लगती है। तो भारत जो है वो अपनी तरफ से शांति सेना भेजता है वहाँ पर तनाव को खत्म करने के लिए, लेकिन उल्टा होता है कि श्रीलंका और भारत के रिश्तों में तनाव आ जाता है, लेकिन इसे वैमनस्य की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता, यानी कि युद्ध की स्थिति नहीं कहा जा सकता। दोनों देशों के बीच कुछ मतभेदों के बावजूद संबंध सौहार्दपूर्ण रहे हैं, फिर भी दोनों देशों के बीच संबंध अच्छे भले रहे हैं। अब बांग्लादेश से संबंध कैसे रहे हैं भारत के, देखते हैं। बांग्लादेश को उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी से 1971 ईस्वी तक पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था। 6 दिसंबर 1971 ईस्वी को बांग्लादेश को मान्यता देने वाला भारत पहला देश था। तो पहले ये पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था, पाकिस्तान का ही हिस्सा था, लेकिन 6 दिसंबर 1971 को बांग्लादेश की जनता जो कि अपने लिए अलग राष्ट्र की मांग कर रही थी, तो भारत ने इसे अलग देश यानी कि बांग्लादेश के नाम से मान्यता दे दी थी। पश्चिमी पाकिस्तान से उत्पीड़न के शिकार बांग्लादेश के जन्म से या जन्म में भारत की विशेष भूमिका थी। तो यहाँ पर इसका काफी उत्पीड़न होता रहता था पाकिस्तान के द्वारा, तो इसलिए बांग्लादेश भारत के सहयोग से अपने वजूद को पाने में कामयाब होता है। भाषा और सांस्कृतिक जुड़ाव के कारण प्रारंभ से ही दोनों देशों के मध्य घनिष्ठ मित्रता और परस्पर सहयोग का वातावरण रहा है।
हालाँकि सैनिक शासकों के शासनकाल तथा बढ़ती धार्मिक कट्टरता के कारण संबंधों में तनाव की स्थिति रही है। भारत हमेशा से ही बांग्लादेश को तकनीक, विज्ञान तथा उद्योग आदि क्षेत्रों में सहयोग करता रहा है और मौजूदा सरकार ने जो रोहिंग्या वाली प्रॉब्लम थी उसको सॉल्व किया है। कुछ गाँव बांग्लादेश को दिए हैं तो कुछ भारत ने भी प्राप्त किए हैं। उनकी जनसंख्या वहाँ भेज दी और हमारी जनसंख्या को भारत में बसाने का कार्य किया है और अपनी दोनों देशों के बीच में जो सीमा रेखा है वो निर्धारित की है। एक उचित मापदंड बना करके दोनों देशों के बीच में एक अच्छा सा मैसेज दिया है और बांग्लादेश के लोगों के साथ या बांग्लादेश के साथ भारत के बहुत से संबंध स्थापित हैं। इसी के साथ ही जो सबसे ज़्यादा भारत में अगर किसी देश से आयात होता है या प्रवास होता है तो वो बांग्लादेश है। लोग बहुत भारी मात्रा में भारत में बांग्लादेश से आते हैं। अब यहाँ पर म्यांमार अथवा बर्मा से संबंध के विषय में जानते हैं। आज हम जिस देश को म्यांमार के नाम से जानते हैं, पहले यह देश बर्मा के नाम से जाना जाता था। म्यांमार या बर्मा को आधिकारिक रूप से म्यांमार गणराज्य के रूप में जाना जाता है। भौगोलिक स्थिति के कारण इसे दक्षिण पूर्व एशिया का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। तो दक्षिण पूर्व एशिया का प्रवेश द्वार कहा जाता है इसको। और भारत और म्यांमार की 1600 किलोमीटर से भी अधिक सीमाएँ आपस में लगती है। तो बहुत बड़ी सीमा जो है भारत और म्यांमार के बीच प्रभावित करती है और दोनों देश बड़े ही शांतिपूर्ण तरीके से एक दूसरे के साथ रह रहे हैं। म्यांमार के अधिकतर लोग बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं और इस दृष्टि से भारत म्यांमार में सांस्कृतिक निकटता है। तो बौद्ध का संबंध सीधे तौर पर भारत से है और इसीलिए जो भारत के अन्य पड़ोसी देश हैं जहाँ पर बौद्ध धर्म काफ़ी मात्रा में फैला हुआ है या लोग, बौद्ध लोग रहते हैं, तो उनका सांस्कृतिक संबंध बहुत अधिक भारत से तो है ही। पड़ोसी देश होने के कारण भारत के लिए म्यांमार का आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक और रणनीतिक महत्व भी है। तो यहाँ पर पड़ोसी होने के नाते इन सभी दशाओं को देखते हुए भारत के लिए म्यांमार का बहुत ही जबरदस्त महत्व है। कुछ एक अपवादों को छोड़कर भारत म्यांमार के संबंध मैत्रीपूर्ण रहे हैं। अब यहाँ पर हम दूसरा पॉइंट देखेंगे, महाशक्तियों से संबंध कैसे रहे हैं भारत के और उसमें भारत का जो उसका पद है, भारत का जो पद है वो कितना ऊँचा रहा है। तो देखिए, विश्व में दो देशों, अमेरिका और भूतपूर्व सोवियत संघ को महाशक्ति के रूप में स्वीकार किया गया है। तो ये जो है महाशक्तियाँ रही हैं काफ़ी समय तक और भारत ने स्वतंत्रता के बाद दोनों महाशक्तियों से समान दूरी और समान रूप से मित्रता की नीति अपनाई। स्वतंत्रता के बाद जहाँ एक और नेहरू जी का समाजवादी विचारधारा की ओर झुकाव बढ़ा, वहीं दूसरी ओर पाकिस्तान की अमेरिका से निकटता बढ़ने लगी। तो भारत का हमेशा झुकाव जो है समाजवादी विचारधारा के साथ रहा है कि भाई भाईचारा बनाकर रखें, समाज को बनाए रखें और यहाँ पर जो तुष्टिकरण की नीति है वो अमेरिका हमेशा अपनाता रहा है और पाकिस्तान की उसके साथ निकटता बढ़ने लगी। इसी कारण से भारत का झुकाव सोवियत संघ की ओर होने लगा। तो पाकिस्तान को अमेरिका की तरफ बढ़ते हुए देख भारत ने भी जो सोवियत रूस था उसकी तरफ अपनी निकटता को और बढ़ा दिया और पाकिस्तान तथा चीन से अमेरिका के संबंध बेहतर होने से भारत अमेरिका संबंध दुष्प्रभावित हुए। तो चाइना और पाकिस्तान को नज़दीक अपने लाता था, अमेरिका उनकी मदद करता था, लेकिन भारत इसको अपने खतरे के रूप में देख रहा था। तो इसीलिए सोवियत संघ के साथ भारत ने अपने संबंध स्थापित किए। 1971 ईस्वी में भारत सोवियत मैत्री संधि से दोनों देशों में मित्रता और अधिक मजबूत हुई। तो वहीं इस निकटता के कारण भारत और अमेरिका के मध्य दूरियाँ बढ़ने लगी। तो इन दोनों देशों के बीच में दूरियाँ बढ़ गई। उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में सोवियत संघ का विघटन हो गया था। उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत रूस का या सोवियत संघ का विघटन हुआ और रूस उसके उत्तराधिकारी के रूप में सामने आया। इससे विश्व का एक ध्रुवीय हो गया। तो विश्व जो है एक ध्रुवीय हो गया। पहले दो ध्रुवीय था, अब केवल अमेरिका ही महाशक्ति बचा है और अमेरिका एकमात्र महाशक्ति रह गया। अब विचारधारा के स्थान पर आर्थिक मुद्दे महत्वपूर्ण हो गए। उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी के बाद से भारत के संबंध रूस और अमेरिका दोनों से बेहतर होने लगे। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद इन दोनों देशों के साथ भारत के संबंध अच्छे होने लगे थे, क्योंकि दोनों ही देश बड़े बाजार चाहता था और बड़े बाजार के रूप में भारत दूसरे नंबर पर था, बड़ा ही अपना योगदान देता था। अब हम देखते हैं तो यहाँ तीसरा पॉइंट है भारत और संयुक्त राष्ट्र संघ। तो द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के साथ ही विश्व में शांति बनाए रखने की जरूरत थी। अब द्वितीय विश्व युद्ध के बाद लोगों के बीच में या जो देश थे उनके बीच में एक दूसरे के प्रति अंदर ही अंदर जो नासूर था उसको शांत करने के लिए, ताकि दोबारा से कोई युद्ध न हो, इतना नरसंहार न हो, उसे रोकने के लिए ए, क्या हुआ कि 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई कि विभिन्न देशों ने मिलकर के एक संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की थी 24 अक्टूबर 1945 को। भारत संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक सदस्यों में से एक था। भारत ने हमेशा से ही संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा संचालित शांति सेनाओं में अपने सैनिक भेजकर सक्रिय भूमिका निभाई है। तो भारत भी इस संयुक्त राष्ट्र संघ की जो शांति सेना है उसमें भारतीय सैनिकों को भेज करके अपनी भूमिका निभाई है। उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में भारत की विजय लक्ष्मी पंडित, जो कि जवाहरलाल नेहरू जी की बहन रही हैं, बहन है, और संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। भारत संयुक्त राष्ट्र संघ में सक्रिय भूमिका निभाने और तेजी से उभरती हुई अर्थव्यवस्था होने के कारण आज सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यता प्राप्त करने के लिए प्रयासरत है। तो प्रयासरत है अपनी स्थायी सदस्यता जो है वो प्राप्त करने, स्थायी स्थायी स्तर, स्थायी सदस्यता प्राप्त करने के लिए सुरक्षा परिषद में, जो कि विश्व शांति के लिए और विश्व में सुरक्षा मुहैया करवाने के लिए अपना कार्य करती है। तो उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अनेक भारतीय और विदेशी आलोचकों द्वारा विदेशी आलोचकों द्वारा भारत की स्वतंत्रता, संविधान और लोकतंत्र को लेकर अनेक भविष्यवाणियां की गई थी। तो भारत एक बहुत बड़ा भौगोलिक देश है, इसमें सभी जाति धर्म के लोग निवास करते हैं। ये आलोचक भारत में लोकतंत्र व्यवस्था के लंबे समय तक न टिक पाने का कयास लगा रहे थे। तो भारत से विभिन्न टुकड़ों में जो है बहुत से देश अलग हुए हैं, जैसे अफगानिस्तान है मुस्लिम धर्म को लेकर के अलग हुआ, पाकिस्तान है मुस्लिम धर्म को लेकर के अलग हुआ, और इसी तरह से बांग्लादेश है ये भी मुस्लिम धर्म को लेकर के अलग होता है। फिर और भी जो देश हैं वो अलग-अलग विचारों को लेकर के अलग होते हैं और वो खुद टूटते चले गए, लेकिन वो ये कयास करते रहे कि भारत भी एक दिन जो है टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर आप देखिए इतने सालों तक, इतने सदियों तक जब अलग-अलग देश अलग-अलग धार्मिक रूप लेकर के आज़ाद होते गए भारत से अलग होकर, लेकिन भारत फिर भी आज एक संगठित रूप में बना हुआ है। उनके सामने उनके मुंह पर तमाचा है। अभी भी उन्हीं के खुद के धर्म के लोग हैं, अन्य धर्म है, बहुत सारे धर्म मिलकर के इस देश में एक साथ रह रहे हैं।
तो इनमें से कुछ ने कहा कि भारतीय संघ भाषा, जाति, धर्म और क्षेत्र के आधार पर बिखर जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, जो बिखरना चाहते थे वो बिखर चुके हैं और जो नहीं बिखरना चाहते, जो एक बनकर रहना चाहते हैं और वो आज भी इस देश में एक बनकर रह रहे हैं। लेकिन स्वतंत्रता के चौहत्तर वर्ष बाद भी भारत न केवल मजबूती के साथ खड़ा है, अपितु उन्नति के पथ पर अग्रसर है। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे कि ये थप्पड़ है उन लोगों को या उन छोटी सोच वाले या उस धर्म को गलत मतलब से लेने वाले जो आज हमारे देश से अलग हो चुके हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि इस पर भी कि जो जाति, धर्म, भाषा है उसके आधार पर भारत फिर से बिखरेगा। तो ऐसा सोचने वाले शायद ये नहीं जानते कि ये देश पता नहीं 712 से लुटा है, उजड़ा है और युद्धों में उलझा रहा है, बहुत से कष्ट सहे हैं और अंग्रेजों के जाने तक इस देश में इतने घोर अत्याचार हुए हैं। जब तक ये देश नहीं उजड़ा और नहीं बिखरा तो आज कुछ तिल के दाने के समान मुंह बा करके देख रहे ऐसे लोगों के कहने से कैसे बिखरेगा। यही इस देश की विशेषता है। ऐसी विविधता, ऐसा समायोजन, ऐसी जो प्रयोगशाला है पूरी पृथ्वी पर कहीं देखने को नहीं मिलेगी, जहां सभी मिलजुल करके रह रहे हैं। तो यहाँ पर प्रत्येक देश जो है बहुत ही ज़्यादा सीखता है हमारे देश से। यहाँ आपस में लोगों के मट मन मुटाव तो हो सकते हैं, लेकिन वो कभी फूट में नहीं बदलते, मन मुटाव को आपस में वो सुलझा लेते हैं और यही खास बात है। और यहाँ अगर किसी की भावनाएं अच्छी हैं तो उसको सहारा लगा करके आगे बढ़ाया जाता है, और अगर कोई इन लोगों के साथ छल करता है तो वो उससे दूरियां बना लेते हैं, लेकिन उसके चंगुल में फिर से नहीं फंसते। तो बहुत ही बढ़िया यहाँ का कल्चर है और ये आपका चैप्टर रहा है डियर स्टूडेंट। कहिए आप लोगों को इस चैप्टर की यात्रा कैसी लगी है। ज़बरदस्त तरीके से हमने आप लोगों को एक्सप्लेन करने का प्रयास किया है और भी हम ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर के आते रहेंगे। भविष्य में जब जब दरकार होगी, आवश्यकता होगी, आप लोगों के लिए नए तरीके से हम वीडियोस लेकर के आएंगे। अब टेंथ क्लास और ट्वेल्थ, ट्वेल्थ क्लास के जो एग्ज़ाम आ रहे हैं उनको देखते हुए हम इन्हीं क्लासेस की ज़्यादा वीडियो लेकर के आ रहे हैं। अब हम आपको महत्वपूर्ण क्वेश्चन भी समझाएंगे जो कि आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से और आपकी लाइफ की दृष्टि से आपको बहुत ही ज़्यादा मूल्यवान है, महत्वपूर्ण है। आप लोग अपनी तैयारी को अच्छे से करते रहें, बिल्कुल भी डगमगाए नहीं। आप अपने अध्ययन पर, अपनी मेहनत पर पूरा भरोसा रखें। आपका भरोसा आपको ताकत देगा, आपकी मेहनत आपको साहस देगी और एक अच्छे नंबर प्राप्त करके, बहुत अच्छे नंबर प्राप्त करके इस समाज में उतरें, ताकि आपके हाथ में बेरोजगारों की तरह फाइलें न हो, केवल आपके हाथ में आपके डॉक्यूमेंट और रिज्यूम हो। जहां भी आप जाए वहां आप उनको दिखा करके अपनी जो योग्यता है उसके आधार पर जॉब प्राप्त करने में माहिर हो जाएं। और आप स्टडी केवल एग्जाम की दृष्टि से ही न करें, आपको स्टडी करनी है कि कंपटीशन में आपको आगे जाना है, जो लाइफ का एग्जाम है उसको पास करना है। आपका टारगेट अगर वकील बनने का है तो वकील को ध्यान में रख करके आपको तैयारी करनी है, चाहे आप दसवीं में हो या बारहवीं में हो। अगर आपका प्लान है कि आप अकाउंटेंट बनेंगे तो अकाउंटेंट का टारगेट दिमाग में रख करके ये आगे बढ़े, क्योंकि आपको जो आप यहाँ पढ़ रहे हैं दसवीं बारहवीं में स्कूल लेवल पर, तो वही आपके उस कंपटीशन एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। तो वहां तक तो आपको इन प्रश्नों को याद रखना ही है। केवल इतना ही नहीं होना चाहिए कि टीचर सुन रहा है, आपने पाँच मिनट मांगे और रट्टा लगाया, सुना दिया और भूल गए, और फिर प्लस टू के बाद आप किसी जॉब के फॉर्म में अप्लाई करते हैं और टेस्ट में बैठते हैं तो वहां आपको पता ही नहीं है, तो उसके लिए आपको कोचिंग के लिए अलग से पैसे देने पड़ेंगे। पर्सन वही हैं जो बारहवीं तक आपको पढ़ाए गए थे, वही आप कोचिंग में पढ़ते हैं। तो डियर स्टूडेंट, आप अपने पढ़ाई के तरीके को बदलते हुए आगे बढ़े और अच्छे से पढ़ें। फिर से हम हाजिर होंगे आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण वीडियो लेकर के। और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको भविष्य में और भी जो महत्वपूर्ण वीडियो इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करवाई जा रही है वो आपको आसानी से मिल सके। हो तो दीजिए मुझे इजाजत, फिर से मैं हाजिर हो जाऊंगा आप सबके सामने आपका अपना स्टडी चैनल लेकर के। नमस्कार।